नमस्कार सभी साथियों का उत्कर्ष के इस digital platform Utkarsh YouTube channel पर उत्कर्ष परिवार की तरफ से मैं महेंद्र चौधरी आप सबका हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं। दोस्तों दोस्तों बेसिक जीके यानी आज अपन इस सेशन के अंदर कक्षा छह की जो किताब है, कक्षा छह की किताब जिसके ऊपर लिखा हुआ हमारा राजस्थान, हमारा राजस्थान किताब में से राजस्थान इतिहास और कला संस्कृति के जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं उन सबको अपन सॉल्व करेंगे इस सेशन के अंदर। पहले कक्षा छह की पूरी किताब सॉल्व कर लेते हैं, फिर कक्षा सात की किताब, कक्षा आठ, कक्षा नौ, कक्षा दस, कक्षा ग्यारह, कक्षा बारह, उससे अपने राजस्थान हिस्ट्री कल्चर के जितने भी क्वेश्चन बनते हैं उनको अपन इस सेशन के अंतर्गत बात करेंगे। तो आज सबसे पहले पूरी किताब है कक्षा छह, जिसमें राजस्थान हिस्ट्री कल्चर, आपको राजस्थान ज्योग्राफी, राजस्थान इकोनॉमी अभी Narendra Sir करवाएंगे, और बाकी जो भी कक्षा छह, कक्षा सात यानी बेसिक लेवल का जीके अपन इसके अंदर पढ़ेंगे। अभी डिफिकल्टी लेवल पर नहीं चलेंगे, इसमें बेसिक बेसिक बातें पढ़ेंगे। और जो कक्षा छह से दस तक की किताबें हैं उनमें से कई क्वेश्चन हूबहू परीक्षा में वर्ड भी चेंज नहीं होता, ऑप्शन का क्रमांक भी चेंज नहीं होता और सीधा अपने परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है। तो आज इस सेशन में कक्षा छह की जो बुक्स है उसके ऊपर अपन बातचीत करेंगे। तो आप बीच बीच में कहोगे कि सर थोड़ा डिफिकल्ट लो, डिफिकल्ट लो, डिफिकल्ट लो, क्योंकि कक्षा छह बेसिक लेवल का जीके है, लेकिन अपने जहन में होना चाहिए कि कहीं कक्षा छह वाला तो गलत नहीं कर रहे हैं। बड़ी इमारत बनाने के लिए पहले नींव अपनी मजबूत रहे, इसलिए आज वापस नींव फिर ऊपर बड़ी बड़ी इमारतें बताते हुए टफेस्ट लेवल तक चलेंगे। तो कक्षा छह हमारा राजस्थान क्या कहता है अपने राजस्थान इतिहास कला संस्कृति के संबंध में। तो राजस्थान इतिहास कला संस्कृति के संबंध में देखो सबसे पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि महाकाव्यकालीन राजस्थान के मरु प्रदेश में वर्तमान राजस्थान का निम्नलिखित में से कौन सा भाग सम्मिलित नहीं था। यानी बेसिक क्वेश्चन है, लेकिन इसमें भी कई लोग गलती कर देंगे। यहां पर पूछा जा रहा है महाकाव्यकालीन राजस्थान। महाकाव्यकालीन राजस्थान का मतलब अपने जिस समय वेद लिखे गए थे, जिस समय रामायण लिखी गई थी, जिस समय महाभारत लिखी गई थी, ये सब महाकाव्य हैं अपने। तो वेद, रामायण, महाभारत उस काल का जो मरु प्रदेश था, महाकाव्यकालीन राजस्थान के मरु प्रदेश, यानी राजस्थान पूरा नहीं, महाकाव्यकालीन। अपन जानते हैं कि मरु प्रदेश रामायण के अंदर पश्चिमी राजस्थान को कहा गया है। तो मरु प्रदेश में कौन सा जिला शामिल नहीं था? अजमेर, बीकानेर, नागौर, जैसलमेर। कौन सा जिला शामिल नहीं था? तो आपका करेक्ट आंसर होगा अजमेर। कौन सा आंसर होगा? अजमेर। महाकाव्य, महाकाव्यकालीन महाकाव्यकालीन जो मरु प्रदेश है, इसमें मुख्य रूप से चार जिलों का उल्लेख किया गया है। एक तो नागौर है ही है, नागौर, नागौर के अलावा बीकानेर, बीकानेर, बीकानेर के अलावा बाड़मेर, बाड़मेर, बाड़मेर से टूट करके बन गया है बालोतरा, बालोतरा, बालोतरा के अलावा जैसलमेर, जैसलमेर और जैसलमेर के अलावा जोधपुर। इन तमाम चीजों का उल्लेख, बाकी जोधपुर ग्रामीण फलोदी हो जाएगा। ये सब जो स्थान है ये मरु प्रदेश में उल्लेखित है। अजमेर आपका उल्लेखित नहीं था। ऑप्शन ए यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस जनपद का वर्णन चीनी यात्री युआन चांग ने किया है? अपन इसे नॉर्मली बोलचाल में हेनसांग बोल देते हैं। तो हेनसांग, युआन चांग, इन्होंने किस जनपद का उल्लेख किया है? अपन जानते हैं कि जनपद, महाजनपद, बाद में सभ्यताएं, यानी आपके RAS के सिलेबस में लिखा हुआ एक टॉपिक याद रहे तो आप जब RAS का ऑफिशियली आरपीएससी से पाठ्यक्रम डाउनलोड करते हो तब आपके सिलेबस में लिखा हुआ है कि प्रारंभिक, प्रारंभिक ईस्वी, प्रारंभ ईस्वी, धर्म, समाज, संस्कृति, ये जो टॉपिक लिखा हुआ है इसका मतलब आपको इसमें ये जनपद वगैरह वाली बातें आपको पढ़नी होती है। तो किसका किया गया है? अर्जुनायन जनपद नहीं, अर्जुनायन जनपद का मतलब भरतपुर अलवर के आसपास का क्षेत्र था, उधर भरतपुर के आसपास का क्षेत्र। मालव जनपद नहीं, अपन जानते हैं कि मालव जनपद की राजधानी मालव नगर हुआ करती थी, जिसे आप कारकोटा नगर या टोंक भी कहते हो। बिल्कुल मत्स्य जनपद, कौन सा जनपद? मत्स्य जनपद। और इस मत्स्य जनपद की जो राजधानी है वो राजधानी बताओ कौन सी थी? मत्स्य जनपद की राजधानी बैराट। बताओ कौन सी थी? बैराट, जिसे विराट नगर कहते हैं। और है जो ये आपका युआन चांग है ये बैराट आता और बैराट के लिए एक वर्ड और यूज करता, परयात्र। कौन सा यूज वर्ड यूज करता है? परयात्र आपका वर्ड यूज किया जाता। मत्स्य जनपद मतलब आपका अलवर के आसपास का क्षेत्र, जयपुर से अलवर का जो बीच का आसपास का क्षेत्र है, इसे अपन बोलते हैं मत्स्य जनपद। पांडवों ने अपना वनवास और अज्ञातवास का समय भी यहीं बिताया था, तो आपका विकल्प क्रमांक सी इसका सही उत्तर होगा। <laughs> नेक्स्ट देखो, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिएगा। एक तरफ कुछ प्रदेशों के नाम लिखे हुए हैं और सामने उनके रीजन्स लिखे हुए हैं, एरिया लिखा हुआ है कि कौन से शब्द का संबंध किस एरिया से प्राचीन राजस्थान में रहा था। तो जांगल प्रदेश बीकानेर नागौर, मालव जनपद जयपुर टोंक, योद्धे जनपद श्री गंगानगर हनुमानगढ़, अर्जुनायन जनपद भरतपुर और अलवर। इनको अपने को समेकित करना है। तो जांगल आज भी अपने बीकानेर के आसपास वाला जो क्षेत्र है उनको जांगल प्रदेश अपन बोल देते हैं, और बीकानेर के जो राजा है उनको जांगलदर बादशाह कहते हैं। आप अगर बीकानेर के इतिहास के बारे में थोड़ा बहुत भी पढ़ते हैं तो अपन पढ़ते हैं कि जांगलदर बादशाह किस रियासत के राजा कहलाते थे? तो बीकानेर के कहलाते थे। जांगल प्रदेश था इसलिए वहां के राजाओं को बोलते थे जांगलदर बादशाह। तो जांगल प्रदेश बीकानेर नागौर बिल्कुल सही है, इसका मतलब ए के आगे तो एक नंबर आ जाएगा। मालव जनपद अभी मैंने बताया था, कारकोट नगर, मालव नगर, टोंक इसकी राजधानी हुआ करती थी और जयपुर और टोंक के आसपास ये फैला हुआ था, इसका मतलब ये भी बिल्कुल मैच हो रहा है। बी के आगे दो। योद्धे जनपद, योद्धे गंगानगर हनुमानगढ़ बिल्कुल सही है, उत्तरी राजस्थान में योद्धे था तो सी के आगे तीन। और अर्जुनायन जनपद भरतपुर और अलवर ये भी सही है, इसका मतलब डी के आगे चार हो जाएगा। एक दो तीन चार, जिस भी विकल्प में मिलेगा आपको एक दो तीन चार, कौन से ऑप्शन में मिल रहा है? डी में मिल रहा है, तो आपका करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन है डी हो जाएगा। नेक्स्ट देखो देखिए, निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा जिला शेखावाटी क्षेत्र में सम्मिलित नहीं है? आप कहेंगे सर इतने इतने सरल क्वेश्चन, मैंने आपको पहले ही कहा कि कक्षा छह आज अपन इसके अंदर बेसिक बातें पढ़ रहे हैं, किताब पढ़ रहे हैं कक्षा छह की, कक्षा छह से बाहर अपन कुछ नहीं पढ़ रहे। कक्षा छह जिसकी किताब का नाम है हमारा राजस्थान, उस हमारे राजस्थान में राजस्थान इतिहास कला संस्कृति की क्या क्या बातें हैं वो अपन पढ़ रहे हैं। राजस्थान भूगोल अर्थव्यवस्था की बातें Narendra Sir अभी आपको बताएंगे बताएंगे। तो शेखावाटी, शेखावाटी वर्तमान शेखावाटी की अगर बात करूं मैं तो इसमें चार जिले हैं। वर्तमान शेखावाटी, पहली बात तो शेखावाटी को शेखावाटी कहते क्यों है? शेखावत राजपूतों का शासन क्षेत्र क्या कहलाया था? शेखावाटी। राव शेखाजी द्वारा स्थापित क्षेत्र बताओ क्या कहलाया था? शेखावाटी। जैसे अपन पढ़ते हैं कि कांतली नदी के पास का क्षेत्र तोरावाटी, तोरावटी क्यों कहलाते हैं? क्योंकि कांतली नदी जहां बहती है, नीम का थाना खंडेला के आसपास वाला क्षेत्र, वहां प्राचीन समय में तंवर वंश के राजपूतों का शासन क्षेत्र था और तंवर वंश के राजपूतों के शासन क्षेत्र के कारण उस एरिया का नाम हो गया तंवरावाटी, और तंवरावाटी शब्द धीरे धीरे अपभ्रंश होता होता क्या बन गया था? तोरावाटी। तो शेखावतों का शासन क्षेत्र या शेखाजी द्वारा स्थापित क्षेत्र शेखावाटी। वर्तमान शेखावाटी में चार जिले हैं। एक तो है सीकर, सीकर, सीकर से टूट करके एक बना है नीम का थाना, नीम का थाना, नीम का थाना के अलावा एक है चूरू, चूरू और एक है झुंझुनू, चूरू और झुंझुनू। वर्तमान शेखावाटी में ये चार प्रमुख जिले हैं, सीकर, नीम का थाना, चूरू और झुंझुनू। तो देख लो कौन सा है, सीकर है, झुंझुनू है, चूरू है, बीकानेर नहीं है। बीकानेर आपका गलत हो जाएगा, बीकानेर जांगल है। बीकानेर बताओ कौन सा प्रदेश है? जांगल प्रदेश है। तो विकल्प क्रमांक बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राजवंश का उल्लेख बयाना प्रशस्ति में मिलता है? किस राजवंश का उल्लेख? सूरसेन, अर्जुनायन, आपका मालव, योद्धे। बताओ देखे किस राजवंश का उल्लेख बयाना प्रशस्ति, बयाना, बयाना बताओ कहां पर है? भरतपुर में है। बयाना आपका कहां पर पड़ता है? भरतपुर के अंदर पड़ता है। तो इसका मतलब योद्धे तो नहीं होगा, योद्धे तो कंफर्म है कि योद्धे आपका बताओ कहां पर था? गंगानगर और हनुमानगढ़, गंगानगर और हनुमानगढ़।
मालव अपन जानते हैं कि जयपुर और टोंक, जयपुर और टोंक। अर्जुनायन भरतपुर और अलवर ये हो सकता है। और सूरसेन प्रदेश, सौरसेन या सूरसेन ये कहलाता था भरतपुर के आसपास का क्षेत्र। और जिस राजवंश का उल्लेख बयाना प्रशस्ति में मिलता है वो है आपका विकल्प ए, सूरसेन। दोस्तों यहां पर ध्यान रखना, प्रशस्ति का मतलब होता है किसी राजवंश की प्रशंसा में जो शिलालेख लिखे जाते हैं, किसी भी राजवंश की प्रशंसा में लिखे गए शिलालेखों को क्या बोला जाता है? प्रशस्ति। ऑप्शन ए यहां पर आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिएगा और फिर कह रहा है कि उपयुक्त में से कौन सा कथन असत्य नहीं है। देखो कभी-कभी अपन यहां नीचे की लैंग्वेज को सही ढंग से पढ़ते नहीं है और अपन उत्तर जल्दबाजी में कर देते हैं। यहां पर कह रहा है कि कौन सा कथन असत्य नहीं है, यह छांटना है। पहले, सामान्यतः किसी राजा की प्रशंसा में लिखे गए अभिलेखों को प्रशस्ति कहते हैं। किसी भी राजा या किसी भी राजवंश की प्रशंसा में जो भी अभिलेख, शिलालेख, गुहालेख, स्तंभलेख लिखे जाते हैं, उन तमाम चीजों को प्रशस्ति कहा जाता है। यह बात बिल्कुल सही है। ख्यात विषयक साहित्य में प्रसिद्ध राजपूत राजवंशों की स्थापना, राजाओं का वंशक्रम, राज्य क्षेत्र इत्यादि का वर्णन होता था। अपने देखो राजस्थानी साहित्य पढ़ते जब एक शब्द आता है ख्यात, ख्यात, एक शब्द आता रासो, ऐसे खूब सारे शब्द आते हैं। तो जैसे पृथ्वीराज रासो, बिसलदेव रासो, छत्रपति रासो, आपके और भी खूब सारे रासो होते हैं, शत्रुसाल रासो, विजयपाल रासो। एक होता ख्यात, नैणसीरी ख्यात, दयाल दासरी ख्यात, 2021 वाले RAS pre में प्रश्न आया था मुंडावर मुंडियार री ख्यात। तो ख्यात क्या होती है? रासो का मतलब होता है किसी राजा की कीर्ति यानी प्रसिद्धि, युद्ध विजय, उसके शौर्य इत्यादि का बखान, किसी राजा के वीरता, बहादुरी, शौर्य, कीर्ति, यश, उपलब्धियों का बखान, वो तो क्या कहलाता है? रासो, किसी राजा के। और ख्यात किसी राजवंश के बारे में विस्तृत जानकारी जिन ग्रंथों में मिलती है। ख्यात विषय साहित्य में प्रसिद्ध राजपूत राजवंशों की स्थापना, राजाओं का वंशक्रम, राज्य क्षेत्र इत्यादि का वर्णन मिलता है, तो उसको अपन बोल देते हैं ख्यात। बिल्कुल सही है। अब पूछा कौन सा कथन असत्य नहीं है, तो एक और दो दोनों असत्य नहीं, दोनों सही है, दोनों सही है। कौन सा कथन असत्य नहीं है? ना तो एक ना ही दो, एक और देखो केवल एक नहीं, केवल दो नहीं। उपयुक्त में से कौन सा कथन असत्य नहीं है? ना तो एक असत्य है और ना ही दो असत्य है। एक और दोनों, ना तो एक ना ही दो। इन दोनों ऑप्शनों की लैंग्वेज में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। एक और दो दोनों कथन असत्य नहीं है, ये ध्यान रखना। आप इस डी ऑप्शन को काट देना क्योंकि ना तो एक और ना दो, दोनों ही असत्य नहीं है। तो यहां पर अपन ऑप्शन डी में थोड़ा सा चेंज कर देता हूं, एक और दो दोनों असत्य नहीं है, एक और दो दोनों असत्य नहीं। ऑप्शन डी को एक बार हटा देना, आपका आंसर क्रमांक बिल्कुल सी सही हो जाएगा। एक और दो दोनों असत्य नहीं है पूछा है तो एक भी असत्य नहीं है और दो भी असत्य नहीं है। नेक्स्ट अगला देखो, करे प्रशासनिक अधिकारी बनने की सर्वोत्कृष्ट तैयारी उत्कर्ष के साथ। RS foundation Nirmal batch plus, original price पैंतीस हजार, जिसमें से ऑफर प्राइस केवल दस हजार रुपए। यानी आरएस फाउंडेशन जो निर्मल बैच प्लस आया है इसकी प्राइस केवल दस हजार रुपए है। RS main online test, subjective test, ये आपको सारी स्पेशल फीचर इसके अंदर मिलेंगे। तो आरएस फाउंडेशन बैच आपको होली हंगामा के तहत बेहतरीन छूट मिल रही है। अगर आपने ये कोर्स नहीं लिया है तो आप अभी उत्कर्ष ऐप डाउनलोड करें और इसका विजिट कीजिएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ लेखक लिखे हुए हैं और दूसरी तरफ कृति लिखी हुई है और पूछा कि कौन सा सुमेलित नहीं है। सूर्यमल मिश्रण वंश भास्कर, कवि राजा श्यामलदास सुधा प्रबंध, विश्वनाथ रेऊ मारवाड़ राज्य का इतिहास, पद्मनाभ कानड़देव प्रबंध। Which of the unmatched pair, असंगत या असुमेलित जोड़ा कौन सा है? सूर्यमल मिश्रण वंश भास्कर, बिल्कुल सही बात है। चंपू शैली में लिखी गई रचना है वंश भास्कर, चंपू शैली के अंदर। और बूंदी राज्य की स्थापना से लगाकर नारायण सिंह हाड़ा तक का इतिहास इस वंश भास्कर के अंदर लिखा हुआ है, तो बिल्कुल सही बात है सूर्यमल मिश्रण। कवि राजा श्यामलदास, इन्होंने लिखा है सुधा प्रबंध नहीं, ये ग्रंथ का नाम है सूद प्रबंध और ये लिखा है राणा कुंभा ने। किसने लिखा? राणा कुंभा ने। कवि राजा श्यामलदास का ग्रंथ तो है वीर विनोद। कवि राजा श्यामलदास का जो ऐतिहासिक ग्रंथ है उस ग्रंथ का नाम है वीर विनोद, तो ये तो अनमैच्ड है। विश्वनाथ रेऊ मारवाड़ राज्य का इतिहास बिल्कुल सही है। पद्मनाभ कानड़देव प्रबंध बिल्कुल सही है। तो कौन सा अनमैच्ड आपका जोड़ा हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। कवि राजा श्यामलदास का प्रसिद्ध ग्रंथ वीर विनोद है, ना कि सुधा प्रबंध। सुधा प्रबंध तो किसका ग्रंथ है? राणा कुंभा का ग्रंथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? यानी एक तरफ रचनाएं लिखी हुई है और एक तरफ रचनाकार लिखे हुए हैं। ये कक्षा छह है, ध्यान रखो। अगर इसमें भी तुम गलत बताओगे तो समझो कि अभी अपन ने जीके का बेसिक स्तर भी नहीं पढ़ा है। इस सेशन के अंतर्गत अपन डिफिकल्ट क्वेश्चन सोल्व नहीं कर रहे हैं, अपन कक्षा छह हमारा राजस्थान की बुक सोल्व कर रहे हैं। हमारे राजस्थान कक्षा छह की किताब में से जो जो क्वेश्चन हिस्ट्री कल्चर के बन सकते हैं उनको मैंने क्वेश्चन आंसर के रूप में अच्छे क्वेश्चन बनाकर आपके सामने रख रहा हूं। इन क्वेश्चनों को अगर आप सारों को सोल्व आउट कर लेते हैं, इसका मतलब आपने कक्षा छह की पूरी किताब पढ़ दी है इतिहास कल्चर के लिए, और भूगोल और आपकी इकोनॉमी की जो बातें हैं वो Narendra Sir अभी आपको बताएंगे। तो अगर इस पूरी क्लास के क्वेश्चन आंसर को सोल्व कर लिया, इसका मतलब कक्षा छह की किताब आपने पूरी पढ़ ली है हमारा राजस्थान। फिर अपन कक्षा सात पढ़ लेंगे, कक्षा आठ पढ़ लेंगे, और जो छोटे एग्जाम है उनमें तो ये वरदान साबित होंगे। RAS pre में भी यहां से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लेकिन छोटे एग्जामों में तो हूबहू कक्षा छह, कक्षा सात, कक्षा आठ, कक्षा नौ, कक्षा दस के किताबों में से ही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो देखो, एक तरफ रचना है और एक तरफ रचनाकार है। पृथ्वीराज विजय चंद्रबरदाई, क्या सुमेलित है क्या? ये पूछ रहा कौन सा सही सुमेलित है, इसका मतलब तीन गलत है और एक सुमेलित है। अपने को छांटना है। पृथ्वीराज विजय चंद्रबरदाई नहीं, ये तो गलत है। हमें तो पता कि चंद्रबरदाई ने तो बुक लिखी थी पृथ्वीराज रासो, पृथ्वीराज रासो लिखी था इन्होंने तो। तो फिर पृथ्वीराज विजय, ये तो जयानक भट्ट की रचना है, जयानक भट्ट की रचना है, जयानक भट्ट इनकी रचना है, तो ये तो सुमेलित नहीं है। हमीर महाकाव्य उद्योतन सूरी नहीं, ये भी गलत है। उद्योतन सूरी ने तो बुक लिखी थी कुवलय माला, जो कि इस बार परी में पूछा ही गया था। कुवलय माला उद्योतन सूरी की बुक है। और हमीर महाकाव्य ये लिखा था नयन चंद्र सूरी ने, नयन चंद्र सूरी की किताब है हमीर महाकाव्य, तो ये भी गलत हो गया। पृथ्वीराज रासो जयानक भट्ट गलत है। पृथ्वीराज रासो लिखा था चंद्रबरदाई ने और जयानक भट्ट ने तो लिखा था Prithviraj Vijay. Travels in western Rajasthan colonel James Tod बिल्कुल सही है। तो कौन सा एक सही सुमेलित है? ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही सुमेलित हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन से लेख को दान पत्र के नाम से भी जाना जाता है? कौन से लेख को दान पत्र के नाम से भी जाना जाता है? ताम्रपत्र लेख, स्तंभ लेख, शिला लेख, उपयुक्त में से कोई नहीं। यानी ये जितने भी सब ऑप्शन में है ये सब ऐतिहासिक स्रोत है, इतिहास की जानकारी देने के स्रोत है, चाहे ताम्रलेख हो, स्तंभ लेख हो, शिलालेख हो, आपके पुरातात्विक स्रोत माने जाते हैं। इन सबको अपन बोलते हैं पुरातात्विक स्रोत, पुरातात्विक स्रोत इनको बोला जाता है। अब इनमें से कौन सा स्रोत ऐसा जिसको दान पात्र कहते हैं? शिलालेख पत्थर पर लिखा गया, पत्थर तो आप किसी को दान देने से रहे, ये तो नहीं हो सकता। स्तंभ लेख, स्तंभ लेख का मतलब आप किसी इमारत में जा रहे हो, किसी भवन में जा रहे हो, तो बीच में अपने पिलर बने होते हैं, अपने घरों के अंदर भी बीच में खंबे बने होते हैं, उन खंभों पर जो जानकारी लिखी होती है उनको अपन बोलते हैं स्तंभ लेख। तो अब स्तंभ तो किसी को दान में देने से रहे, तो फिर आपका सही उत्तर हो जाएगा ताम्रपत्र लेख, यानी ऑप्शन ए जिसने भी बताया है उन सब का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा, ताम्रपत्र लेख, ये आपके दान पत्र के नाम से भी जाने जाते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, घंटियाला अभिलेख तथा बिजोलिया शिलालेख मुख्यतः निम्नलिखित में से क्रमशः किस राजवंश की जानकारी देते हैं? चौहान राठौड़, चौहान प्रतिहार, प्रतिहार चौहान, प्रतिहार राठौड़। देखो यहां पर चौहान प्रतिहार और प्रतिहार चौहान, चौहान राठौड़ और प्रतिहार राठौड़। इसका मतलब यह है कि आपको क्रमशः बताना, क्रमशः का मतलब पहले घंटियाला शिलालेख और फिर बिजोलिया शिलालेख। तो अपने को याद रखना है कि घंटियाला शिलालेख 861 ईस्वी के अंदर जोधपुर ग्रामीण से प्राप्त हुआ है, जोधपुर ग्रामीण से प्राप्त हुआ है। और ककुस्थ नाम के राजा थे गुर्जर प्रतिहारों के, उन्होंने ये लिखवाया था। और ये जो राज जानकारी देता है ये गुर्जर प्रतिहार राजवंश के बारे में जानकारी देता है। और इसी घंटियाला शिलालेख के अंदर गांव घंटियाला गांव है जोधपुर ग्रामीण के अंदर, वहां पर बाहर माता जी का और गणेश जी का मंदिर है, उस मंदिर में यह शिलालेख लगा हुआ है। और ये गुर्जर प्रतिहार राजवंश की जानकारी देने वाला शिलालेख है। इस शिलालेख में तो यह भी लिखा हुआ है कि राजस्थान की प्रथम सती संपल कंवर है। राजस्थान में सती के बारे में सबसे पहले जानकारी भी कौन सा शिलालेख देता है? घंटियाला शिलालेख देता है। बिजोलिया शिलालेख ये 1170 का शिलालेख है, जो सोमेश्वर चौहानों के राजा पृथ्वीराज चौहान के पिता सोमेश्वर चौहान के काल में स्थापित हुआ था। और ये आपका बिजोलिया भीलवाड़ा में लगा हुआ है। बिजोलिया में पार्श्वनाथ मंदिर है, उसकी दीवारों पर ये शिलालेख लगा हुआ है। और इसमें चौहानों की उत्पत्ति वत्स गोत्रीय ब्राह्मणों से बताई गई है, वत्स गोत्रीय ब्राह्मणों से बताई गई है। तो ये बिजोलिया शिलालेख आपके जिस वंश के बारे में जानकारी देता है वो वंश कौन सा है? चौहान। घंटियाला राठौड़ और बिजोलिया बताओ, सॉरी घंटियाला गुर्जर प्रतिहार और बिजोलिया चौहान। तो प्रतिहार चौहान, प्रतिहार पहले चौहान बाद में। यहां पर चौहान प्रतिहार है, लेकिन ये गलत हो जाएगा क्योंकि घंटियाला प्रतिहार है और बिजोलिया चौहान है। तो प्रतिहार चौहान जिस भी जो विकल्प में आएगा, आपका विकल्प सी में आ रहा है, तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस धातु को मानव द्वारा सर्वप्रथम उपयोग में लिया गया? कौन सी ऐसी धातु है जिसको मानव ने सबसे पहले यूज लिया था? कौन सी धातु है? लोहा, तांबा, कांस्य, टिन। किसको लिया था? किसको लिया था सबसे पहले? अपन जानते हैं कि जब सभ्यताएं पढ़ते हैं, सभ्यताएं, तो सभ्यताओं में सबसे पहले अपन पढ़ते हैं सभ्यताएं, इनमें सबसे पहले पाषाणकालीन सभ्यताएं, पाषाण काल यानी सबसे पहले जो काल आया था वो पाषाण आया था। जिस समय इंसान धातु से परिचित ही नहीं था, केवल पत्थरों से परिचित था, उसको कहते हैं पाषाण काल। फिर अपन पाषाण काल को अलग अलग भागों में बांट लेते हैं, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल, फिर पूरा पाषाण काल को भी वो अलग अलग बातें, उनमें तमाम चीजों में, यानी पाषाण काल में मानव जो था वो धातु से परिचित ही नहीं था। पाषाण काल में मानव केवल और केवल पत्थर से परिचित था। पाषाण काल के बाद मानव ने डेवलपमेंट किया और फिर बताओ कौन सा युग आता है? ताम्र युग। बताओ कौन सा युग आता है? ताम्र युगीन सभ्यताएं। और फिर ताम्र युग के बाद में आता कांसा, क्योंकि तांबा तांबे का ही मिश्र धातु क्या बनाया गया था? कांसा, कांसा युग, कांसा युग। और कांसा युग के बाद आता है बताओ कौन सा युग? लोहा युग। तो सबसे पुरानी सभ्यताएं तो पाषाण काल वाली है, लेकिन धातु पूछ रहा तो सबसे पुराना बताओ कौन सा युग हो जाएगा? ताम्र युग हो जाएगा। तांबा जिस भी विकल्प में होगा आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन बी ताम्र युग। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस सभ्यता स्थल से गाय मुख के प्याले, कांसे के दर्पण, हाथी दांत का कंगा इत्यादि साक्ष्य प्राप्त हुआ है? गणेश्वर, बालाथल, आहाड़, कालीबंगा। कौन सी ऐसी सभ्यता है जिससे गाय के मुख वाले प्याले, यानी गाय के मुख के समान प्याले, कांसे का दर्पण, कांसे का दर्पण, हाथी दांत कंगा इत्यादि साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? तो गणेश्वर से तो नहीं हुआ है। गणेश्वर से मुख्य जो साक्ष्य है वो है मछली पकड़ने का कांटा, मछली पकड़ने का कांटा ये आपको गणेश्वर से मिला है। यहां से आपको केस पिन, तांबे से बनी हुई केस पिन या सुई पिन आप बोल सकते हो, सुई पिन बोल सकते हो, बाणगरे, बाणगरे, मिट्टी सॉरी बांध, पत्थर से बने मकान, ये सब मिले हैं। बालाथल से नहीं मिला है, आड़ से नहीं मिला है, किससे मिला है? कालीबंगा सभ्यता से प्राप्त हुआ है। और कालीबंगा सभ्यता वर्तमान में किस जिले में है? हनुमानगढ़ जिले के अंदर है, जिसके खोजकर्ता बताओ कौन थे? खोजकर्ता उन्नीस सौ बावन में इसकी खोज की थी अमलानंद घोष ने। अमलानंद घोष के द्वारा इसकी खोज की गई थी और इसकी खुदाई यानी इसका उत्खनन किसने किया था, यह प्रश्न आजकल पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा इसके उत्खनन से संबंधित नहीं है। तो एक तो ध्यान रखना बीके थापर, बालकृष्ण थापर, एक बीबी लाल ब्रजवासी लाल, एक जेवी जोशी, जेवी जोशी और एक एमडी खरे, एक एमडी खरे। ये चार लोग जो है ये कालीबंगा सभ्यता के उत्खनन से संबंधित है और यहीं से आपके ये साक्ष्य मिले हैं, हनुमानगढ़ जिले में स्थित है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस सभ्यता स्थल से बट्टी नुमा चूल्हा प्राप्त हुआ है? यानी बट्टी जैसा चूल्हा कौन सी सभ्यता से प्राप्त हुआ है? रेड, बेराट और आहाड़। बताइए देखा किससे प्राप्त हुआ है? रेड टोंक से तो नहीं प्राप्त हुआ है, यहां से तो लोहे के सिक्के प्राप्त हुए हैं, इसलिए इसे प्राचीन भारत का टाटा नगर कहते हैं। प्राचीन भारत का टाटा नगर, प्राचीन भारत का टाटा नगर किसको कहते हैं? रेड टोंक को। बैराट नहीं। बौद्ध धर्म की सांस्कृतिक राजधानी किसे कहा जाता है? बैराट को कहते हैं। बौद्ध धर्म की सांस्कृतिक राजधानी, बौद्ध धर्म की सांस्कृतिक राजधानी ये बैराट को कहा जाता है। सही उत्तर होगा आपका विकल्प सी आहाड़। बताओ आहाड़ ये आपके आयड़ नदी के किनारे उदयपुर जिले के अंदर स्थित सभ्यता है। आहाड़, आहाड़ उदयपुर इसको कहा जाता, विकल्प सी इसका सही उत्तर होगा। तो नेक्स्ट, करें प्रशासनिक अधिकारी बनने की सर्वोत्कृष्ट सर्वोत्कृष्ट तैयारी उत्कर्ष के साथ। RS mains recorded batch, RS mains का एग्जाम डेट आगे बढ़ गई थी, उसके बाद जो लोग उस समय तैयारी नहीं कर पा रहे थे उसका रिकॉर्डेड बैच जोधपुर क्लासरूम और जयपुर क्लासरूम, ओरिजिनल प्राइस पैंतालीस हजार है, लेकिन अभी ऑफर प्राइस में केवल छह हजार रुपए में आ रही है। जयपुर से लोगे तो भी छह हजार में, जोधपुर से भी रिकॉर्डेड लोगे तो छह हजार रुपए में। और इसके स्पेशल फीचर जो है वो देख लेना। तो जो मेंस दे रहे हैं इस बार उनके लिए बहुत भारी छूट है। पैंतालीस हजार रुपए का कोर्स चाहे जयपुर क्लासरूम से ले लो चाहे जोधपुर क्लासरूम का रिकॉर्डेड ले लो, छह हजार रुपए में मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बैराट के अतिरिक्त कौन से पुरातात्विक सभ्यता स्थल से बुने हुए वस्त्र प्राप्त हुए हैं? यानी सरल सी भाषा में बोलूं तो यूं कह सकता हूं कि सूती वस्त्र। कौन सा वस्त्र है? सूती वस्त्र। बैराट से तो मिला ही मिला है। बैराट से आप जानते हो कि आपने को छत्तीस सिक्के प्राप्त हुए हैं, वो सूती कपड़े में बंधे हुए थे। तो सर्वप्रथम सूती कपड़े के साक्ष्य से पूछ ले, सर्वप्रथम सूती कपड़े के साक्ष्य, तो ये तो बैराट से मिले हैं, ये तो तय बात है बैराट से। यहां पर जो सिक्के प्राप्त हुए थे बैराट से, वो एक सूती कपड़े में बंधे हुए प्राप्त हुए थे। अब पूछ रहा है कि कौन से पुरातात्विक स्थल से बुने हुए वस्त्र बैराट के अलावा मिले। एक तो बैराट से मिले ही मिले हैं, बरोर, बरोर से नहीं, बरोर पड़ता है श्री गंगानगर में। बरोर कहां पर है? श्री गंगानगर के अंदर है। और यहां से बटन आकृति, जो अपने शर्ट का बटन होता है, बटन आकृति की मोहरें यहां से प्राप्त हुई, बटन आकृति की मोहरें यहां से प्राप्त हुई है। सुनारी, सुनारी झुंझुनू में है। गणेश्वर नहीं, गणेश्वर इसे पुरातत्व का पुष्कर कहते हैं, ध्यान रखना, पुरातत्व का पुष्कर कहते हैं। इसे ताम्र युगीन सभ्यताओं की जननी कहते हैं, इसे ताम्र संचय निधि भी कहते हैं। निधि का मतलब खजाना, तांबे का खजाना कहते हैं। तो इसका सही उत्तर होगा बालाथल। उदयपुर के अंदर जगह पड़ती है बालाथल, यहां से सूती कपड़े के प्रमाण मिले हैं। यानी आपका विकल्प क्रमांक कौन सा सही हो जाएगा? डी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस सभ्यता स्थल से दोरी पेचदार सिरावली ताम्रपिनों को पश्चिमी तथा मध्य एशिया में निर्यात किया जाता था? अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस सभ्यता स्थल से दोहरी पेचदार सिरावली ताम्र पिनों को पश्चिमी तथा मध्य एशिया में निर्यात किया जाता था? गणेश्वर, बालाथल, आहाड़, बैराट। यानी क्या कहना चाह रहा है, इसकी सरल सी लैंग्वेज को मैं अगर सरल भाषा में ट्रांसलेट करूं, लेकिन एग्जामिनर तो कक्षा छह की किताब वाला सीधी लैंग्वेज यूज करेगा। ये जो लैंग्वेज लिखी गई है ये किताब छह की लैंग्वेज है, मैंने तो बनाई नहीं है, लेकिन अप, अगर अपन इसको सरल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करें तो ये सीधा सीधा कह रहा है कि दोहरी पेचदार यानी डबल छिद्र, डबल छिद्र वाली ताम्र सुई, ताम्र सुई कहां से प्राप्त हुई है? ताम्र सुई जिसका आगे का भाग नुकीला हो, यानी एक बतानी आपको केवल तांबे की सुई जिसमें दो पेच हो, दो छेद हो और आगे से टिकी हो, ये कहां से प्राप्त हुई है? बैराट से तो प्राप्त नहीं हुई है, ये तो कंफर्म है। आहाड़ से प्राप्त नहीं हुई है, बालाथल से प्राप्त नहीं हुई है, गणेश्वर से प्राप्त हुई है, क्योंकि गणेश्वर सभ्यता, इसे ताम्रयुगीन सभ्यताओं की जननी कहते हैं, ताम्रयुगीन सभ्यताओं की जननी कहते हैं, ताम्रयुगीन सभ्यताओं की जननी। पुरातत्व का पुष्कर ताम्र संचय निधि और गणेश्वर हड़प्पा व मोहनजोदड़ो को तांबा निर्यात करता था। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, हड़प्पा व मोहनजोदड़ो को तांबा निर्यात करता था, यहां से तांबा जाता था हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में। इसका मतलब यही तो बात है कि मध्य एशिया की तरफ, पश्चिमी तथा मध्य एशिया में तांबे का निर्यात कहां से किया जाता था? गणेश्वर से किया जाता था। विकल्प क्रमांक ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से सेना को वेतन देने तथा सेना संबंधी अन्य कार्यों की जिम्मेदारी किसकी होती थी? दीवान, बख्शी, खजांची, परगना अधिकारी। ये medieval administrative and revenue system का क्वेश्चन है, मध्यकालीन प्रशासनिक एवं राजस्व व्यवस्था का क्वेश्चन है, यानी सेना के बारे में पूछा जा रहा है। देखो खजांची तो नहीं होगा, खजांची राज्य की कुल आय व्यय का हिसाब रखने वाला अधिकारी होता था, सेना से उसे कोई लेना देना नहीं है। टोटल इनकम और टोटल एक्सपेंडिचर कितना है, कुल आय व्यय राज्य की, राज्य की कुल आय व्यय का हिसाब रखने वाला अधिकारी, कुल आय व्यय का हिसाब रखने वाला अधिकारी, हिसाब रखने वाला अधिकारी, कुल आय व्यय का हिसाब रखने वाला अधिकारी। परगना अधिकारी, परगना का मतलब ग्राम अधिकारी, परगना का मतलब गांव था, ग्राम अधिकारी जो गांवों के ऊपर होता था। दीवान ये राजा का सलाहकार होता था। देखो राज्य का मुखिया राजा, राज्य का मुखिया, मध्यकाल में जो भी राज्य होता था उसका मुखिया कौन होता था? राजा। और अगर राजा अनुपस्थित है, राजा अनुपस्थित है तो राजा अनुपस्थित है तो फिर मुखिया होता था प्रधान। अगर राजा कहीं बाहर गया हुआ है, जब तक राजा है तब तक तो पूरे राज्य का मालिक राजा है, राजा अगर कहीं बाहर है तो फिर राज्य को संभालता कौन था? प्रधान। और इसी प्रधान के खूब सारे अन्य नाम है। इसी प्रधान को बीकानेर भरतपुर में मुख्तियार कहते हैं। बीकानेर भरतपुर के अंदर इसी प्रधान का नाम बदलकर हो जाता मुख्तियार, मुख्तियार। इसी को जयपुर में मुसाहिब कहते हैं, जयपुर में मुसाहिब कहते हैं, मुसाहिब। इसी को कोटा बूंदी में दीवान कहते हैं, कोटा और बूंदी में दीवान कहते हैं। और बाकी रियासतों के अंदर ये जो है आपका प्रधान कहलाता है, तो दीवान भी नहीं होगा, सही उत्तर होगा सेना का सर्वोच्च अधिकारी बताओ क्या कहलाता है? बख्शी। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होना है वो हो जाएगा आपका Bakshi. Option B is the correct answer. Next, Rajasthan में जागीरी जागीरदारी व्यवस्था के स्वरूप से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से सत्य कथन छांटिए। यानी जो मिडाइवल आपका फ्यूडल सिस्टम है, मध्यकालीन सामंत व्यवस्था है, जो जागीरदारी व्यवस्था है, वो कैसी थी, उसकी कुछ विशेषताएं लिखी गई है, उनमें से फॉल्स स्टेटमेंट कौन सा है, असत्य कथन कौन सा है, ये आपको छांटना है। तो पहला, राजस्थान में ये रक्त संबंध पर आधारित सगोत्रीय कुलीय व्यवस्था थी, बिल्कुल सही है। मध्यकालीन राजस्व व्यवस्था, इसका मतलब यह है कि सगोत्रीय कुलीय व्यवस्था का मतलब जिस गोत्र का राजा होता था अधिकांश सामंत भी उसी गोत्र के थे। मान लीजिए उदाहरण ले लेते हैं जयपुर का। जयपुर में कछवा राजवंश का शासन था, तो जयपुर के ज्यादातर जो जागीरदार होते थे वो कछवा होते थे। यानी कैसी व्यवस्था होती थी, सगोत्रीय, एक ही गोत्र वाली। राजा कछवा तो ज्यादातर जागीरदार भी कछवा। हाँ, कछवाओं में अलग अलग शाखाएं हो सकती थी, क्योंकि सीधी सी बात है, मान लीजिए मैं जयपुर का राजा हूं, मान के चलते हैं, तो मेरे दस बेटे हैं, तो उनमें से मेरे मरने के बाद एक बेटा तो जयपुर का राजा बन जाएगा, बाकी नौ बेटों को मैं जागीरें दे दूंगा, वो जागीरदार बन जाएंगे। तो मेरी जो गोत्र है वही मेरे जागीरदारों की गोत्र हो गई, क्योंकि मेरे बेटे ही तो जागीरदार बने हैं। इसका मतलब ये लाइन तो सही है कि ये सगोत्रीय कुलीय व्यवस्था थी। राजा महत्वपूर्ण प्रशासनिक पदों पर जागीरदारों की नियुक्ति करता था, बिल्कुल सही है भाई, मैं अकेला तो पूरा राज्य का प्रशासन चला नहीं सकता, और महत्वपूर्ण जो पद है उन पर मेरे बेटों को, मेरे भाइयों को, भतीजों को तो नियुक्त करूंगा ताकि राज्य ठीक से चले, तो ये बात भी ठीक है। राजा और जागीरदार के संबंध भाईचारे सौहार्द पर आधारित होते थे, बिल्कुल सही है। मेरे जो जागीरदार है वो मेरे भाई भतीजे हैं, तो मेरे उनके साथ अच्छे संबंध होंगे। तो कौन सा कथन, क्या पूछा है, कौन, कौन सा कथन सत्य है, तो ये सारे ही सही है। इसका मतलब आपका सही उत्तर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन है डी, डी इसका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट, भारत का प्रथम वायसराय किसे नियुक्त किया गया था? Lord Mountbatten, Lord Dalhousie, Lord Canning, Lord Ripon. Lord Mountbatten तो नहीं है, लॉर्ड माउंटबेटन तो भारत का अंतिम वायसराय है, भारत का अंतिम वायसराय है, वायसराय है। तो फिर माउंटबेटन नहीं है तो लॉर्ड डलहौजी नहीं, डलहौजी 1856 में चला गया था, 1856 में चला गया था। 1856 में ये गव, आपका गवर्नर जनरल हुआ करता था Lord Dalhousie, governor general Lord Dalhousie. Ripon नहीं, लॉर्ड कैनिंग सही है। आप अच्छे से जानते हो कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद गवर्नर जनरल का पद हटाकर गवर्नर जनरल के पद के स्थान पर, गवर्नर जनरल के पद के स्थान पर वायसराय का पद लागू किया, वायसराय का पद लागू किया गया। क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड कैनिंग। लेकिन क्रांति पूरी होने के बाद कैनिंग को ही गवर्नर जनरल के स्थान पर वायसराय बना दिया था, गवर्नर जनरल पद हटाई दिया था और वायसराय, तो पहला वायसराय अपना कौन बन गया था? लॉर्ड कैनिंग बन गया था। नेक्स्ट, 1935 ईस्वी का भारत सरकार अधिनियम कब लागू हुआ था? फटाक से बताइए भाई, 1935 ईस्वी का भारत सरकार अधिनियम कब लागू हुआ था? 11 मार्च 1935, 1 अप्रैल 1937, 17 अक्टूबर 1936, 23 जनवरी 1938। में पानी पीता हूं तब तक फटाफट आपका रिप्लाई आ जाना चाहिए कि ये अधिनियम कब से लागू हुआ था। फटाफट से बताइए, जल्दी से बताइएगा कि कब से ये लागू हुआ था। मैं पानी पी रहा हूं तब तक तो आंसर आ ही जाएगा आप सबका। 11 मार्च 1935, 1 अप्रैल 1937। देखते हैं कौन कौन सबसे पहले बताता है, कौन कौन सबसे पहले बताता है, कौन कौन सही बता रहा है कब से लागू हुआ था। बन तो 1935 में गया था, लेकिन लागू हुआ था 1 अप्रैल 1937 को। ध्यान रहे, इसी के तहत अजमेर मेरवाड़ा को प्रशासनिक शक्तियां दी गई थी। अंग्रेजों ने अपना चीफ कमिश्नर किसको बना रखा था? अजमेर मेरवाड़ा, लेकिन उसको ज्यादा प्रशासनिक शक्तियां 1937 में मिली थी। अजमेर मेरवाड़ा को प्रशासनिक शक्तियां इसी कानून के तहत दी गई थी, प्रशासनिक शक्तियां इसी कानून के तहत दी गई थी। नेक्स्ट, करे प्रशासनिक अधिकारी बनने की सर्वोत्कृष्ट तैयारी। RS foundation watch live from Jaipur and Jodhpur classroom. सत्रह हजार रुपए, जो पचहत्तर हजार रुपए आरएस फाउंडेशन की फीस थी, अब उसकी फीस आपके ऑफर में सत्रह हजार रुपए चल रही है। लाइव एंड रिकॉर्डेड कक्षाएं, 1800 प्लस घंटे की कक्षाएं, 18 महीनों में साक्षात्कार का अभ्यास, प्रारंभिक व मुख्य परीक्षा के ई नोट्स और मिलेंगे आपको, साप्ताहिक क्लास टेस्ट, उत्तर लेखन वाद विवाद के विशेष सत्र, ये सब इसकी प्रमुख विशेषताएं हैं। तो अगर आपने ये नहीं ले रखा है, तैयारी करना चाह रहे हैं तो अभी ऑफर चल रहा है, इसके अंदर आप ले लें। वह पत्र जिसमें शासक द्वारा प्रदान की गई जागीर का उल्लेख होता था, हुक्मनामा, जागीर पट्टा, रेक, उपयुक्त में से कोई नहीं। वह पत्र जिसमें शासक द्वारा प्रदान की गई जागीर का उल्लेख होता था, यह भी medieval administrative and revenue system का क्वेश्चन है, मध्यकालीन प्रशासनिक एवं राजस्व व्यवस्था का प्रश्न है। देखिएगा, जागीर पट्टा, हुक्मनामा, रेक, उपयुक्त में से कोई नहीं। यह तो पक्का पता कि हुक्मनामा तो नहीं है। हुक्मनामा, हुक्मनामा, पेशकशी, पेशकशी, पेशकशी। एक शब्द आता नजराना, एक आता है तलवार बंदाई, तलवार बंदाई। तो तलवार बंदाई चलता था मेवाड़ में, मेवाड़ में। नजराना चलता था जयपुर में, और हुक्मनामा पेशकशी चलता था जोधपुर में। और इन तीनों के लिए मैं वन वर्ड यूज कर सकता हूं, उत्तराधिकार शुल्क, उत्तराधिकार शुल्क। यानी जब भी कोई नया सामंत अपनी कुर्सी पर बैठता था, तब नए सामंत कुर्सी पर बैठने से पहले राजा को कुछ टैक्स देता था, जिसे अपन उत्तराधिकार शुल्क बोलते हैं। कोई भी नया सामंत अगर कुर्सी पर बैठा तो राजा को टैक्स भेजेगा, इसी टैक्स को उत्तराधिकार शुल्क बोलते हैं। और यही उत्तराधिकार शुल्क जोधपुर रियासत में हुक्मनामा या पेशकशी कहलाता, जयपुर रियासत में नजराना कहलाता, और मेवाड़ रियासत में तलवार बंदाई कर कहलाता था। तो ये तो नहीं है। रेख, रेख जागीर पट्टे में उल्लेखित, ये इंपॉर्टेंट शब्द है, ध्यान रखना। रेख जागीर पट्टे में उल्लेखित, जागीर पट्टे में उल्लेखित, जागीर पट्टे में उल्लेखित जागीर की वार्षिक आय, जागीर की वार्षिक अनुमानित आय, अनुमानित आय, उसको बोला जाता था रेख। यानी जो जागीर का पट्टा दिया जाता, पट्टा का मतलब रजिस्ट्री। आज अपन कोई भी प्लॉट लेते हैं तो उसका पट्टा, अपन गांव में कहीं कभी कभार लड़ाई हो जाती है तो अपन कहते थे थारा पट्टो है कहीं हटे, मैं तो बैठूंगा, आ कुर्सी थारे पट्टे थोड़ी करवाई है। पट्टे का मतलब मालिकाना हक हो जाना। तो अगर उस पट्टे में टोटल इनकम कितनी हो रही वो दर्शा दिया जाता तो वो तो रेख कहलाता। और जागीर द्वारा द्वारा प्रदान जागीर का उल्लेख जागीर पट्टे में होता था। यानी विकल्प क्रमांक आपका ए इसका सही और सटीक आंसर होगा। Option A is the correct answer. Next question देखो, देखो राजस्थान में गणगौर का त्योहार बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। गणगौर शब्द में गण और गौर किसका सूचक है? फटाक से बताइए, कितना सरल क्वेश्चन है। कृष्ण तथा राधा, राम तथा सीता, शिव तथा पार्वती, नन ऑफ these. गण और गौर किसका प्रतीक है?
फटाफट बताइए गणगौर का त्योहार। तब तक मैं कुछ बेसिक बातें बता देता हूं। गणगौर, गणगौर चैत्र शुक्ल तृतीया को मनाया जाता है, चैत्र शुक्ल तृतीया को मनाया जाता है और 18 दिन का त्योहार होता है। गणगौर कहां की प्रसिद्ध है? गणगौर प्रसिद्ध है जयपुर की। गणगौर प्रसिद्ध है जयपुर की। अपने तो गीत गाया जाता है, जयपुर ये जाऊं ली देखूं ली गणगौर, मैं तो जाऊं ली जयपुर ये देखूं ली गणगौर, बैठ जाए मोटर गाड़ी में चाला नी गणगौर, मैं तो जाऊं ली जयपुर ये देखूं ली गणगौर। तो ये इस टाइप के अपने गीत गाए जाते हैं। गणगौर जयपुर की फेमस है। अब पूछ रहा कि गणगौर में गण तथा गौर किसका सूचक है? तो ये तो कंफर्म है कि किसका सूचक है, शिव और पार्वती। देखो एक शब्द आता गण और एक शब्द आता ईश्वर, इन दोनों का अर्थ होता शिव, शिव, और एक शब्द आता राई और एक शब्द आता गौर, इन दोनों शब्दों का अर्थ होता पार्वती। गौर गौर गोमती ईश्वर पूजे पार्वती। ईश्वर और गण का मतलब शिव और राई और गौर का मतलब पार्वती। गणगौर के दिन ही शिव पार्वती का गोना यानी मुकलावा हुआ था, इसलिए 18 दिन तक लड़कियां ये त्योहार मनाती है। गणगौर का त्योहार ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, राजस्थान में भाद्रपद कृष्ण तृतीया को कौन सा त्योहार मनाया जाता है? तीज, कजली तीज, गणगौर, आखा तीज। कब का पूछा है? भाद्रपद कृष्ण तृतीया को कौन सा त्योहार मनाया जाता है? तो ध्यान रहे, आखा तीज तो नहीं मनाते। आखा तीज वैशाख शुक्ल तृतीया को मनाते हैं, वैशाख शुक्ल तृतीया को मनाते हैं। और ये आखा तीज एक अबुझ सावा है। अबुझ सावा का मतलब विवाह के लिए ये पूरा दिन ही पवित्र है, यानी पूरे दिन आप कभी भी विवाह करो, पंडित जी से मुहूर्त तक पूछने की जरूरत नहीं। विवाह के लिए सबसे उत्तम दिन आखा तीज है, इसलिए अबुझ बिना पूछा हुआ सावा है, इस दिन विवाह के लिए उत्तम दिन है। गणगौर नहीं है, गणगौर चैत्र शुक्ल तृतीया को मनाया जाता है। तीज यानी छोटी तीज को अपन बोलते हैं तीज, तो छोटी तीज या तीज ये मनाई जाती है सावन शुक्ल तृतीया। तो भाद्रपद कृष्ण तृतीया को कौन सी तीज हो जाएगी? कजली तीज, कजली तीज, कजली तीज, या इसी का दूसरा नाम होता है बूढ़ी तीज। कजली तीज का दूसरा नाम होता है बूढ़ी तीज, या इसी को बोल देते हैं बड़ी तीज। इस दिन सातु खाते हैं, सातु मतलब जौ के आटे से बने हुए लड्डू, इसलिए इसी तीज का नाम होता है सातुड़ी तीज। ये एक ही नाम है और ये मनाते हैं भाद्रपद कृष्ण तृतीया को, और प्रसिद्ध है बूंदी की, ये बड़ी तीज बूंदी की। छोटी तीज और गणगौर जयपुर की प्रसिद्ध है। और बड़ी तीज के दिन नीम वृक्ष की बताओ क्या की जाती है? पूजा की जाती है। तो आपका विकल्प क्रमांक जो बी है वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट, शीतला अष्टमी का त्योहार किस तिथि को मनाते हैं? चैत्र कृष्ण अष्टमी, चैत्र शुक्ल अष्टमी, श्रावण कृष्ण अष्टमी, श्रावण शुक्ल अष्टमी। बताइए देखा शीतला अष्टमी का त्योहार, ये तो पक्का पता कि सावन में तो नहीं है, आती तो शीतला अष्टमी चैत्र के महीने में, लेकिन चैत्र में कब, कृष्ण में या शुक्ल में? अपन जानते हैं कि शीतला माता का मेला बढ़ता है शीतला अष्टमी को, और शीतला माता का मेला बढ़ता है सील की डूंगरी। सील की डूंगरी कहां पर है? चाकसू जयपुर ग्रामीण के अंदर, चाकसू जयपुर ग्रामीण के अंदर यह मेला बढ़ता है। इस दिन बासी भोजन, ठंडे भोजन का भोग लगाया जाता है। शीतला अष्टमी जब आती है तब अपने घरों के ऊपर चूल्हा नहीं जलता, रात का बना हुआ भोजन ही सुबह अपन खाते हैं और माता जी को भी भोग लगाते हैं। इसलिए शीतला अष्टमी के दिन बासी भोजन का भोग लगाए जाने के कारण इस दिन बासियोड़ा भी मनाते हैं। तो कब मनाते हैं? चैत्र शुक्ल अष्टमी नहीं, चैत्र शुक्ल अष्टमी को तो अशोक अष्टमी आती है, अशोक अष्टमी, और इस दिन केला देवी का मेला भी बढ़ता है। चैत्र शुक्ल अष्टमी को तो केला देवी का क्या बढ़ता है? मेला बढ़ता है। राजस्थान का लखी मेला, जहां लाखों की संख्या में श्रद्धालु इकट्ठे हो, उसे कहते हैं लखी मेला, और ये लखी मेला करौली में बढ़ता है। तो चैत्र कृष्ण अष्टमी इसका सही उत्तर होगा, शीतला माता का मेला बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट, करे प्रशासनिक अधिकारी बनने की सर्वोत्कृष्ट तैयारी उत्कर्ष के साथ। निर्मल बैच, ओरिजिनल प्राइस बीस हजार और ऑफर में आपको ये बैच मिल रहा है पांच हजार रुपए में। होली हंगामा 21 से 28 मार्च तक अवेलेबल है, तो इसका फायदा उठाइए। निर्मल बैच से नहीं जुड़े हैं तो इसे जुड़ करके लाभ लें। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से चाकसू जयपुर में सील की डूंगरी पर कौन सा मंदिर स्थित है? सीधा सीधा प्रश्न है कि चाकसू जयपुर, अब चाकसू जयपुर ग्रामीण में आ गया है भाई, चाकसू जयपुर ग्रामीण, चाकसू जयपुर ग्रामीण में सील डूंगरी पर कौन सा मंदिर स्थित है? शीला माता नहीं, शीला माता का मंदिर तो आमेर दुर्ग में स्थित है, आमेर दुर्ग में स्थित है। और किसने बनवाया था? मान सिंह। सांगानेर को सांगो बाबो, जयपुर को हनुमान, आमेर की शीला देवी ओ लायो मारो मान। यानी एक तो सांगानेर का सांगा बाबा, जयपुर चांदपोल पर वर्तमान में बना हुआ हनुमान जी मंदिर, और ये शीला देवी का मंदिर मान सिंह ने बनवाया था। आवरी माता का मंदिर तो है निकुंभ, निकुंभ नाम की जगह चित्तौड़गढ़ जिले में आती है। लकवा रोग की निवारक देवी मानी जाती है। ब्राह्मणी माता नहीं, ब्राह्मणी माता इनका मंदिर तो है बारां के अंदर, सौरसेन गांव के अंदर बना हुआ है। और एकमात्र देवी जिनके पीठ की पूजा होती है, तो चाकसू में जिस देवी का मंदिर बना हुआ है वो है आपकी शीतला माता। ध्यान रखना, शीतला माता यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस तिथि को बिना मुहूर्त निकलवाए सभी मांगलिक कार्य किए जाते हैं? अभी अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक्सप्लेन किया था, निम्नलिखित में से किस तिथि को बिना मुहूर्त निकलवाए सभी मांगलिक कार्य किए जाते हैं? भाद्रपद कृष्ण अष्टमी नहीं, भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को अपन जानते हैं कि जन्माष्टमी आती है, भगवान श्री कृष्ण जी का जन्मोत्सव आता है, उनका हैप्पी बर्थडे आता है। श्रावण शुक्ल तृतीया नहीं, ये तो चौमासा में आती है और छोटी तीज इस दिन आती है। इस दिन महिलाएं लेरिया पहनती है, इसलिए इसको लेरिया तीज या सावनी तीज भी कह देते हैं। चैत्र शुक्ल नवमी नहीं, चैत्र शुक्ल नवमी को रामनवमी आती है, प्रभु श्री रामचंद्र जी का जन्म दिवस आता है। वैशाख शुक्ल तृतीया, और वैशाख शुक्ल तृतीया मतलब आखा तीज, आखा तीज या इसी को बोलते हैं सुआ तीज या इसी को बोलते हैं अक्षय तृतीया। और इस दिन आप किसी भी मुहूर्त पूछने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये कैसा सावा है, अबुझ सावा है, बिना पूछा हुआ सावा है। अतः आपका विकल्प क्रमांक सी जो है वो करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से किस तिथि को पुष्कर मेला भरता है? पुष्कर मेला कार्तिक पूर्णिमा, श्रावण पूर्णिमा, ज्येष्ठ पूर्णिमा, माघ पूर्णिमा। पुष्कर मेला किस तिथि को भरता है? माघ पूर्णिमा को तो नहीं भरता, इस दिन बेणेश्वर मेला भरता है। माघ पूर्णिमा के दिन जो मेला भरता है वो है बेणेश्वर मेला, जिसको आदिवासियों का बताओ क्या बोलते हैं, कुंभ बोलते हैं। आदिवासियों का कुंभ, वागड़ का प्रयाग, वागड़ का पुष्कर, सोम माही जाखम नदी के संगम पर नवाटापरा गांव डूंगरपुर में यह मेला भरता है। ज्येष्ठ पूर्णिमा को नहीं भरता है, श्रावण पूर्णिमा को नहीं भरता है, कार्तिक पूर्णिमा को पुष्कर मेला भरता है। और ये राजस्थान का सर्वाधिक हुरंगा मेला है, राजस्थान का सबसे हुरंगा मेला, राजस्थान का सर्वाधिक हुरंगा मेला। हुरंगा मेला का मतलब है रंग बिरंगा मेला, सबसे रंग बिरंगा मेला पुष्कर मेला है। ध्यान रखना, अंतरराष्ट्रीय प्रसिद्धि प्राप्त मेला है। वैसे पूरे कार्तिक महीने में चलता है, लेकिन इसका अंतिम दिन और जो सबसे बड़ा दिन होता है वो कार्तिक पूर्णिमा का दिन होता है। अतः विकल्प क्रमांक ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, करौली जिले में श्री महावीर जी का मेला लगता है। चैत्र कृष्ण एकादशी से वैशाख शुक्ल द्वितीया, वैशाख शुक्ल द्वितीया से ज्येष्ठ कृष्ण एकादशी, चैत्र शुक्ल एकादशी से वैशाख कृष्ण द्वितीया, वैशाख कृष्ण द्वितीया से ज्येष्ठ शुक्ल द्वितीया तक कब से कब तक बढ़ता है महावीर जी का मेला, ये अपने को ध्यान रखना है। महावीर जी का मेला ध्यान रखना आपका महावीर जी मेला करौली में बढ़ता है, महावीर जी मेला करौली में बढ़ता है। और महावीर जी का मेला महावीर जयंती के उपलक्ष्य में बढ़ता है। तो महावीर जयंती बताओ कब आती है? महावीर जयंती आती है चैत्र शुक्ल तेरस, चैत्र शुक्ल तेरस। तो चैत्र शुक्ल तेरस, तो वैशाख ये गलत हो जाएगा, वैशाख गलत हो जाएगा। चैत्र कृष्ण एकादशी से वैशाख शुक्ल द्वितीया, इसका मतलब ये लगभग एक महीना हो गया। और चैत्र शुक्ल एकादशी से वैशाख कृष्ण द्वितीया तक आपका ऑप्शन सी जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चैत्र शुक्ल तेरस को महावीर जयंती आती है, उसे दो एक दिन पहले ये मेला भरना शुरू होता है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, किस महाराणा के समय में उदयपुर में हरियाली अमावस्या का मेला भरना शुरू हुआ था? हरियाली अमावस्या का मेला महाराणा भूपाल सिंह, महाराणा महाराणा शंभू सिंह, महाराणा भूपाल सिंह, महाराणा सज्जन सिंह, महाराणा फतेह सिंह। हरियाली अमावस्या का मेला बताइए, फटाफट बताइए किसके काल में भरना शुरू हुआ था हरियाली अमावस्या का मेला? सबसे पहली बात तो अपने को ध्यान रखना है कि ये हरियाली जो अमावस्या है, हरियाली अमावस्या, हरियाली अमावस्या आती है सावन मास की अमावस्या, सावन अमावस्या। और इस दिन राजस्थान में खूब सारे मेले भरते हैं। एक तो इस दिन भरता कल्प वृक्ष का मेला, कल्प वृक्ष मेला। कल्प वृक्ष मेला कहां पर भरता है? मांगलियावास, मांगलियावास। और मांगलियावास कहां पर है? अजमेर में। एक इसी दिन बढ़ता है बुड्ढा जोहड़ मेला, बुड्ढा जोहड़ मेला रायसिंह नगर गंगानगर में था, अब अनूपगढ़ में आता है, अनूपगढ़ में। और एक बढ़ता फतेह सागर झील का मेला, इसी हरियाली अमावस्या को बढ़ता फतेह सागर झील का मेला। और फतेह सागर झील के मेले को बोलते हैं उदयपुर का मेला, उदयपुर का हरियाली अमावस्या का मेला फतेह सागर झील के किनारे बढ़ता है। फतेह सागर झील महाराणा फतेह सिंह ने बनवाई। अतः इस मेले की शुरुआत भी बताओ किसके काल में होगी? महाराणा फतेह सिंह। विकल्प डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से डूंगरपुर जिले में माही, जाखम और सोम नदियों के संगम पर कौन सा मेला बढ़ता है? भर्तृहरि मेला, बेणेश्वर मेला, गलियाकोट का उर्स, गोटिया अंबा मेला। नहीं, गोटिया अंबा मेला तो ये तो बढ़ता है बोरीगामा बांसवाड़ा के अंदर चैत्र अमावस्या को, चैत्र अमावस्या को। और चैत्र अमावस्या को बढ़ता कहां पर है? बोरीगामा। बोरीगामा बताओ कहां पर है? बांसवाड़ा के अंदर। तो अपने को तो डूंगरपुर पूछा, बांसवाड़ा तो पूछा ही नहीं है, इसका मतलब ये तो नहीं है। गलियाकोट का उर्स ये बढ़ता है डूंगरपुर के अंदर, डूंगरपुर के अंदर। तो एक तो इसको थोड़ा ध्यान रखे। राजा भर्तृहरि का मेला ये तो बढ़ता है भाद्रपद शुक्ल अष्टमी, भाद्रपद शुक्ल अष्टमी सरिस्का, सरिस्का कहां पर पड़ता है? अलवर में। तो बेणेश्वर मेला इसका आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा।
माघ पूर्णिमा को यह मेला बढ़ता है और इस मेले को आदिवासियों का बताओ क्या कहा जाता है? कुंभ कहा जाता है। तो बेणेश्वर मेला बिल्कुल करेक्ट आंसर है, बिल्कुल बेणेश्वर जिस जिसने भी बताया है उन सब का बिल्कुल सही आंसर है। आप बताते रहो, सही आंसर बताते रहो, बेणेश्वर मेला बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असुमेलित है? एक तरफ मेला और दूसरी तरफ जिला लिखा हुआ है। तो जीण माता मेला सीकर, भरतरहरि का मेला अलवर, केला देवी का मेला दौसा, तेजाजी का मेला नागौर। जीण माता का मेला ये नवरात्रा में बढ़ता है, नवरात्रा, और नवरात्रा में सीकर में बढ़ता, बिल्कुल सही है। भरतरहरि का मेला अलवर बिल्कुल सही है, सरिस्का में बढ़ता है, भाद्रपद शुक्ल अष्टमी को बढ़ता है। केला देवी का मेला दौसा गलत है। केला देवी का जो मेला है चैत्र शुक्ल अष्टमी को करौली में बढ़ता है, चैत्र शुक्ल अष्टमी करौली में बढ़ता है और इस मेले को राजस्थान का लखी मेला कहते हैं। लखी मेला का मतलब जहां लाखों की संख्या में श्रद्धालु आते हैं उसे बोलते हैं लखी मेला। चैत्र शुक्ल अष्टमी लांगुरिया गीत यहां पर श्रद्धालु गाते हैं। अतः आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन बताओ कौन सा हो जाएगा? सी हो जाएगा। केला देवी दौसा नहीं है, केला देवी करौली है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से राजस्थान के कौन से लोक देवता पंच पीरों में शामिल नहीं है? तेजा जी, रामदेव जी, पाबू जी, गोगा जी। कौन से लोक देवता पंच पीरों में शामिल नहीं है? पंच पीर का मतलब वह लोक देवता जिन्हें हिंदू व मुस्लिम दोनों धर्म के लोग समान रूप से पूजते हैं, उन्हें पंच पीर कहा जाता है। हिंदू और मुस्लिम दोनों समान रूप से पूजते हैं। राजस्थान में पांच पीर है। अपने दोहा चलता है कि रामदेव जी, पाबू जी, हड़बू जी, मांगलिया मेहा, पांचों पीर पधारो गोगा जी गेहा। यानी रामदेव जी, पाबू जी, हड़बू जी, मांगलिया मेहा, पांचों पीर पधारो गोगा जी गेहा। यानी पांच पीर है। उन पांच पीरों में एक तो है रामदेव जी, जिन्हें पीरों का पीर कहते हैं। एक है पाबू जी, पाबू जी, एक है गोगा जी, गोगा जी, एक है हड़बू जी, हड़बू जी, हड़बू जी, और एक है मेहा जी मांगलिया, मेहा जी मांगलिया। ये टोटल पांच पीर है जिन्हें हिंदू मुस्लिम दोनों पूजते हैं। देख लो कौन सा नहीं है आपका, तेजा जी पंच पीर में शामिल नहीं है। ये कक्षा छह की किताब है, बेसिक क्वेश्चन है हमारा राजस्थान। ये सही हो रहे हैं तो खुश होना है, लेकिन इतना भी नहीं होना है, क्योंकि अगर ये सही हो रहे हैं इसका मतलब आपको खुश तो होना, लेकिन आपको ये समझते हुए खुश होना कि नहीं यार बेसिक बातें मुझे आती है। तो ये बेसिक से क्वेश्चन है, तेजा जी इसका करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट, राजस्थान में किस लोक देवता को ऊंटों का देवता के रूप में पूजा जाता है? मेहा जी, हड़बू जी, पाबू जी, रामदेव जी। ऊंटों के लोक देवता के रूप में किसे पूजा जाता है? रामदेव जी नहीं, रामदेव जी पीरों का पीर है, पीरों का पीर है। सांप्रदायिक सद्भाव के लोक देवता के रूप में पूजा जाता है, सांप्रदायिक सद्भाव के लोक देवता, सांप्रदायिक सद्भाव के लोक देवता ये आपके रामदेव जी हैं। रामदेव जी में अपने को याद रखना है कि कुष्ठ रोग के निवारक देवता भी रामदेव जी है, कुष्ठ रोग निवारक देवता ये भी रामदेव जी है। नेक्स्ट, मेहा जी मांगलिया ये गोरक्षक देवता है, गोरक्षक देवता है, गोरक्षक देवता। नेक्स्ट, हड़बू जी ये संन्यासी लोक देवता और शकुन शास्त्र के ज्ञाता है। शकुन शास्त्र का मतलब भविष्य में घटित होने वाली घटनाओं का पूर्व अनुमान लगा लेना शकुन शास्त्र कहलाता है और शकुन शास्त्र का ज्ञाता है। तो ऊंटों का देवता पाबू जी, ऑप्शन सी जिसने भी बताया है उनका बिल्कुल सही है, क्योंकि ऊंट बीमार होने पर, ऊंटों में नॉर्मली एक रोग होता सर्रा रोग, ऊंटों में एक रोग होता सर्रा रोग, ऊंट बीमार हो जाए या ऊंटों में सर्रा रोग हो जाए तो कहते हैं कि पाबू जी की फड़ पड़ने मात्र से ठीक हो जाते हैं, इसलिए ऊंटों का सर्रा रोग वे ऊंटों का देवता पाबू जी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? जसनाथ जी, जाम्बो जी, सरदानाथ जी, दादू जी। बताइएगा कौन थे जो विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक थे? विश्नोई संप्रदाय किसने चलाया? ये तो बता ही दोगे, मैं पानी पी रहा हूं तब तक उत्तर बता ही दोगे, फटाफट बताइए देखें विश्नोई संप्रदाय का प्रवर्तक कौन है? जसनाथ जी, जाम्बो जी, सरदानाथ जी या दादू जी? तो दादू जी तो नहीं, दादू जी ने दादू पंथ चलाया था, दादू पंथ चलाया था। दादू जी को राजस्थान का कबीर कहते हैं, राजस्थान का कबीर कहते हैं, ध्यान रखना। सरदानाथ जी ये शेखावाटी क्षेत्र में, शेखावाटी क्षेत्र में शिक्षा की अलग जगह थी, शेखावाटी क्षेत्र में शिक्षा का प्रचार प्रसार किया था, शिक्षा का प्रचार प्रसार इन्होंने किया था। जसनाथ जी ने जसनाती संप्रदाय चलाया था, जसनाती संप्रदाय चलाया था। तो फिर उत्तर होगा जाम्बो जी, जाम्बो जी। विश्नोई संप्रदाय कुल कितने नियम है? उनतीस नियम है। वन्य जीव एवं प्रकृति से सर्वाधिक प्रेम करने वाला संप्रदाय कौन सा है? वन्य जीव एवं प्रकृति से सर्वाधिक प्रेम विश्नोई करते हैं। गुरु जम्बेश्वर भगवान ने यह संप्रदाय चलाया था। विकल्प बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, ये देखो अभी मैंने बताया, अभी अगला ही क्वेश्चन आ गया कि किस संत को शेखावाटी क्षेत्र में शिक्षा की अलख जगाने के लिए जाना जाता है? चरणदास जी, रामदास जी, रामचरण जी, सरदानाथ जी। चरणदास जी नहीं, ये तो मेवात क्षेत्र के थे।
डेहरा गांव अलवर में इनका जन्म हुआ था। डेहरा गांव अलवर, यहां पर इनका जन्म हुआ था और इन्होंने चरणदासी संप्रदाय चलाया और बाद में इनकी समाधि बना रखी है दिल्ली में। यहीं पर चरणदासी संप्रदाय का मेला बढ़ता है। चरणदासी संप्रदाय में कुल कितने रूल्स होते हैं? बयालीस नियम। रामदास जी नहीं, रामदास जी रामसनई संप्रदाय की खेड़ापा शाखा स्थापित की थी। रामसनई संप्रदाय की कुल चार शाखाएं हैं। रामसनई संप्रदाय की प्रधान पीठ जो है वो है शाहपुरा, एक पीठ है रहना, रहन नागौर, एक सिंहतल बीकानेर और एक रामसनई संप्रदाय की खेड़ापा पीठ की स्थापना ये इनके द्वारा की गई थी। रामचरण जी, इन्होंने रामसनई संप्रदाय के साधु हैं, रामसनई संप्रदाय के साधु है और रामसनई संप्रदाय की शाहपुरा पीठ की स्थापना इन्होंने की थी। तो ये खुद तो सोडा गांव टोंक के रहने वाले थे। रामचरण जी कहां के रहने वाले थे? टोंक के। रामदास जी जोधपुर के, आपका शेखावाटी क्षेत्र में अलग जगह वाला विकल्प डी यानी सरदानाथ जी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, किस वर्ष संत दादू दयाल व अकबर की फतेहपुर सीकरी में भेंट हुई थी? ये कक्षा छह का क्वेश्चन है, लेकिन पटवार के एग्जाम में इस क्वेश्चन को सीधा सीधा पूछ लिया था कि दादू दयाल व अकबर की मुलाकात किस वर्ष हुई थी। दादू जी के बारे में अपन अच्छे से जानते हैं कि दादू जी का जन्म पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी में हुआ था। दादू जी का जन्म पंद्रह सौ चौवालीस। राजस्थान में प्रथम उपदेश, राजस्थान में इन्होंने प्रथम उपदेश दिए थे 1568 सांबर में, सांबर में। दादू पंथ की स्थापना, दादू पंथ की स्थापना इन्होंने की थी पंद्रह सौ चौहत्तर में, पंद्रह सौ चौहत्तर में। अकबर से मुलाकात, अकबर से मुलाकात पंद्रह सौ पिचासी में, पंद्रह सौ पिचासी में। और अंतिम समय सोलह सौ तीन, अंतिम समय यानी इन्होंने अपने देह का त्याग कब किया था? सोलह सौ तीन। तो ये चार पांच तिथियां तो अपने को याद रखनी रखनी है कि दादू जी का जन्म पंद्रह सौ चौवालीस, राजस्थान में प्रथम उपदेश फिफ्टीन सिक्सटी एट सांबर, दादू पंथ की स्थापना फिफ्टीन सेवेंटी फोर, अकबर से मुलाकात फिफ्टीन एटी फाइव, फिफ्टीन एटी फाइव, पंद्रह सौ पिचासी और अंतिम समय यानी इन्होंने देह का त्याग कब किया था? सोलह सौ तीन। तो मुलाकात फतेहपुर सीकरी ये यूपी में पड़ता है। उस समय आमेर के राजा थे भगवंत दास पंद्रह सौ चौहत्तर से पंद्रह सौ नवासी तक, और मान सिंह उनके बेटे थे। मान सिंह इनको वहां पर लेकर जाते हैं और अकबर से मुलाते हैं। लेकिन आमेर का राजा पूछ ले कौन था, तो आमेर शासक भगवंत दास के काल में उनके पुत्र मान सिंह के सहयोग से दादू जी और अकबर की पहली मुलाकात फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश में पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी में हुई थी। अतः विकल्प क्रमांक ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, लकड़ी के बेवाण, लकड़ी के बेवाण। कावड़, रंगाई छपाई, ठप्पों के निर्माण के लिए राजस्थान का कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? बस्सी, मोलेला, आकोला, बगरू, कौन सा गांव प्रसिद्ध है? बगरू नहीं है, बगरू रंगाई छपाई के लिए है। ये पक्का सही है कि रंगाई छपाई के लिए यहां पर बगरू गांव प्रसिद्ध है। और यहां की कौन सी प्रिंट प्रसिद्ध है? बगरू प्रिंट प्रसिद्ध है। आकोला कहां पर है? चित्तौड़गढ़। ये रंगाई छपाई के लिए प्रसिद्ध है, आपके रंगाई छपाई के लिए प्रसिद्ध है। ये बात भी सही है क्योंकि रंगाई छपाई के लिए आपका आकोला चित्तौड़गढ़ है। यहां कौन कौन सी प्रिंट प्रसिद्ध है? आकोला, आकोला में एक तो आजम प्रिंट, आकोला की आजम प्रिंट, आजम प्रिंट के अलावा जाजम प्रिंट, जाजम प्रिंट और जाजम प्रिंट के अलावा दाबू प्रिंट। तो रंगाई छपाई मतलब तीन टाइप की छपाई यहां पर होती है, आजम, जाजम, दाबू। ये कहां पर होती है? आकोला। तो लेकिन केवल रंगाई छपाई नहीं, लास्ट में लकड़ी के बेवान, कावड़ ये भी बनाना है। मोलेला ये मिट्टी के काम यानी मोलेला आर्ट के लिए, टेराकोटा के लिए जाना जाता है। मिट्टी के काम के लिए राजस्थान का जो गांव जाना जाता है वो जाना जाता है मोलेला गांव, राजसमंद। और टेराकोटा के प्रसिद्ध कलाकार मोहनलाल प्रजापत का हाल ही में निधन हुआ है। मोहनलाल प्रजापत टेराकोटा यानी मिट्टी से संबंधित काम, वो है मोलेला गांव का। उत्तर होगा बस्सी गांव, बस्सी गांव चित्तौड़गढ़। ये काष्ठ कला के लिए प्रसिद्ध है, रंगाई छपाई के लिए भी प्रसिद्ध है। लकड़ी के ठप्पे, रंगाई छपाई वाले ठप्पे, कावड़, चलता फिरता मंदिर जिसे आप बोलते हो, बेवाण, देव विमान, यानी ये सब काम जिस गांव में होते हैं वो गांव है आपका बस्सी। बस्सी गांव कहां पर पड़ता है? चित्तौड़गढ़ में। नेक्स्ट, राजस्थान में स्थित मोलेला गांव किस हस्तकला के हेतु प्रसिद्ध है? अभी मैंने कहा था कक, ये बेसिक क्वेश्चन है, कक्षा छह की किताब हमारे राजस्थान के क्वेश्चन है, तो अपने को पता रहे कि मोलेला गांव, मोलेला गांव किस डिस्ट्रिक्ट में आता है? राजसमंद डिस्ट्रिक्ट में आता है। और ये किसके लिए प्रसिद्ध है? थेवा कला। थेवा कला के लिए तो मैं जानता हूं कौन सा स्थान प्रसिद्ध है, प्रतापगढ़ प्रसिद्ध है, प्रतापगढ़। ब्लू पोट्री नहीं, ब्लू पोट्री जयपुर प्रसिद्ध है। काष्ठ कला नहीं, काष्ठ कला बस्सी चित्तौड़गढ़ की प्रसिद्ध है। तो फिर बचा क्या? टेराकोटा, टेराकोटा, टेराकोटा जिसे आप मोलेला आर्ट भी बोलते हो। और पिछले मेंस में मोलेला आर्ट टेराकोटा का पांच नंबर का क्वेश्चन पूछा जा चुका है। RAS mains का क्वेश्चन था कि टेराकोटा क्या है, मोलेला आर्ट क्या है। तो ये अपने को थोड़ा सा ध्यान रखना है कि टेराकोटा क्या है, मोलेला आर्ट क्या है। मैंने आपको बता दिया मोलेला आर्ट के लिए जाना जाने वाला गांव बताओ कौन सा है, राजसमंद है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। राजस्थान में थेवा कला के लिए कौन सा स्थान विख्यात है? राजस्थान में थेवा कला के लिए कौन सा स्थान विख्यात है? नाथद्वारा, उदयपुर, बगरू, प्रतापगढ़। कौन सा स्थान है? नाथद्वारा, उदयपुर, बगरू। तो थेवा कला का मतलब क्या होता है? हरे रंग के कांच पर सोने की नक्काशी का कार्य। हरे रंग के कांच पर, हरे रंग के कांच पर सोने की नक्काशी का कार्य, हरे रंग के कांच पर सोने की नक्काशी का कार्य, ये थेवा कला है और राज सोनी परिवार इसके लिए विख्यात है। राज सोनी परिवार, तो थेवा कला बताओ कहां की हो जाएगी? प्रतापगढ़ की हो जाएगी, ध्यान रखना, थेवा कला प्रतापगढ़। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। रा, राजस्थान में निम्नलिखित में से कौन सा स्थान लकड़ी की मूर्तियों के निर्माण के लिए प्रसिद्ध है? लकड़ी की मूर्तियों के निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। काला डेरा, काला डेरा तो नहीं है। जेठाना, आकोला, उपयुक्त में से कोई नहीं। आकोला चित्तौड़गढ़ में पड़ता है, चित्तौड़गढ़ में, और ये रंगाई छपाई के लिए प्रसिद्ध है, रंगाई छपाई के लिए प्रसिद्ध है। जेठाना गांव बिल्कुल सही उत्तर होगा। जेठाना गांव एक तो अजमेर में भी है और एक जेठाना गांव बताओ कहां पर है? डूंगरपुर में। तो डूंगरपुर वाला ये लकड़ियों के मूर्तियों के काम के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट देखो, पत्थर, धातु पर लकड़ी आदि को खोदकर, पत्थर, धातु, लकड़ी आदि को खोदकर, आदि को खोदकर किए जाने वाले कलात्मक कार्यों को कहते हैं। बताओ क्या कहते हैं? मीनाकारी, पेचवर्क, नक्काशी, उस्ता कला। पत्थर, धातु, लकड़ी इत्यादि को खोदने का काम क्या कहलाता है? उस्ता कला नहीं, उस्ता कला चर्म शिल्प, चर्म शिल्प है और चर्म शिल्प भी ऊंट के ऊपर यानी ऊंट के चमड़े से संबंधित काम है। नक्काशी, पेचवर्क ये कपड़े से संबंधित काम है। मीनाकारी केवल सोने से संबंधित काम है। तो ये खुदाई वाला काम बताओ क्या कहलाएगा? नक्काशी कहलाएगा। तो विकल्प क्रमांक सी आपका करेक्ट आंसर था। तो ये कक्षा 6 हमारा राजस्थान, इससे जो जो क्वेश्चन आपके बन सकते थे वो यहां पर पूरे होते हैं। और कक्षा 6 के अब राजस्थान भूगोल और अर्थव्यवस्था के जो क्वेश्चन आंसर है वो आपको सोल्व करवाएंगे नरेंद्र चौधरी सर। आप सबको होली की शुभकामनाएं। दोबारा से आप सबके उत्तम स्वास्थ्य और उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। ऑल द बेस्ट। सादर वंदे, राम राम।
हेलो, नमस्कार। RAS Utkarsh के ऊपर यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत। और आपणों राजस्थान के इस सेशन के अंदर हम चर्चा करेंगे राजस्थान भूगोल। जी हाँ, राजस्थान की ज्योग्राफी की चर्चा करेंगे। और आज राजस्थान के भूगोल में हम बात करेंगे कक्षा 6, अर्थात कक्षा 6 के अंदर जो अपनी स्कूलों के अंदर आरबीएसई की जो बुक आती है, राजस्थान बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन की जो बुक आती है, वहां पे जो कक्षा 6 पढ़ाया जाता है उसके अंदर क्या-क्या बातें यहाँ से आती है, मतलब सेशन होगा बड़े ऑथेंटिक प्रूफ के साथ। तो चलो करते हैं अपने सेशन की शुरुआत। जी, पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत आता है? कक्षा 6 की बात करें तो देखो, यदि हम राजस्थान के क्षेत्रफल की बात करें कि गुरुजी राजस्थान का क्षेत्रफल है कितना, तो मेरे बेटो राजस्थान का क्षेत्रफल है तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर आता है। यदि इसी के सापेक्ष हम भारत के क्षेत्रफल की बात करें कि भाई भारत का क्षेत्रफल कितना है, तो लगभग बत्तीस लाख सत्यासी हजार दो सौ तिरसठ, ये आता है लगभग बत्तीस लाख सत्यासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर आ जाता है। ये यहाँ से आपको ध्यान में रखना। अब यदि इतना है तो इसका कितना प्रतिशत आता है, तो लगभग आ जाता है दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत। आपका ऑप्शन ए सही होगा। इसके साथ साथ ये भी बता दूं यहां से कि राजस्थान जो है ये देश का, देश का सबसे बड़ा राज्य है। देश का सबसे बड़ा राज्य की बात करें कि क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे बड़ा राज्य कौन सा आता है, राजस्थान आता है। तो दस पॉइंट इकतालीस परसेंट हिस्सा आता है। ऑप्शन ए जो होगा ये इसका सही जवाब है। नेक्स्ट यहां से आगे बढ़े, अगला निम्नलिखित में से राजस्थान के भौगोलिक विस्तार का सही क्रम विकल्प कौन सा है, सही ऑप्शन कौन सा है। तो भौगोलिक विस्तार का मतलब होता है कि ये जो अपना राजस्थान है मेरे गुलगुलो, इस राजस्थान का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार पूछा है, इसका अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार पूछा है। तो यहां से पहले तो आपको यह पता करें कि जैसे ये अपना ग्लोब है, इस ग्लोब के ऊपर इस प्रकार से पूर्व से पश्चिम की ओर जो रेखाएं होती हैं इनको बोलते हैं अक्षांश, और उत्तर से दक्षिण की ओर जो रेखाएं होती हैं इन्हें कहा जाता है देशांतर। और राजस्थान की बात करें तो बेटा सबसे पहले तो इसको देखो, जो बीचों बीच अक्षांश रेखा है इसको बोलते हैं जीरो डिग्री अक्षांश, इसको तो क्या बोलते हैं, जीरो डिग्री अक्षांश कहा जाता है। और ये जो बीचों बीच इस प्रकार से खड़ी रेखा है इसको हम लोग बोलते हैं जीरो डिग्री देशांतर। यहां से यह भी याद रखना, इस जीरो डिग्री अक्षांश के ऊपर का ये जो आधा हिस्सा है, यदि इस आधे हिस्से की बात करें मेरे बच्चों, इसे कहा जाता है उत्तरी गोलार्ध। इसको क्या बोलते हैं, उत्तरी गोलार्ध। और इस जीरो डिग्री के नीचे दक्षिण की तरफ ये जो पूरा आधा हिस्सा है इसे कहा जाता है दक्षिणी गोलार्ध। ठीक है भाई। अब एक तो यहां से बात आती है कि राजस्थान जो है अक्षांशों के आधार पर कहां है, अर्थात इन अक्षांशों के आधार पर राजस्थान कहां पर, या तो इसके अक्ष जीरो के उत्तर में होगा या जीरो के दक्षिण में होगा। तो इसके आधार पर राजस्थान अपने उत्तर में है, एक तो ये। दूसरा देशांतर है, ये जीरो डिग्री देशांतर है। इस जीरो डिग्री देशांतर के इधर का जो हिस्सा है पूरा आधा, इसको बोलते हैं पूर्वी गोलार्ध, इसको बोलते हैं पूर्वी गोलार्ध। और इसके इधर वाला जो हिस्सा आता है इसको बोला जाता है पश्चिमी गोलार्ध। और एक बात यहां से आती है कि भाई इस जीरो डिग्री देशांतर के आधार पर राजस्थान कहां पर है, इस आधे हिस्से में है या इस आधे हिस्से में है। तो बेटा इसके आधार पर अपना पूर्वी के अंदर। तो यहां से याद रखना, एक तो अक्षांशों के आधार पर अपना जो राजस्थान है ये अपना है उत्तरी गोलार्ध के अंदर बेटा, एक तो यहां से बात आ गई है। और यदि देशांतर की बात करूं तो देशांतर के आधार पर राजस्थान है अपना पूर्वी गोलार्ध में। इसका मतलब है कि अक्षांशों के आधार पर उत्तर में और देशांतर के आधार पर पूर्व में, तो ये कह सकता हूं अपना राजस्थान कहां होगा, यहां। एक तो ये क्लियर हो गया। अब देखो, जब अक्षांश रेखाएं, जो अक्षांश रेखाएं उत्तरी गोलार्ध में होंगी उन्हें कहा जाता है उत्तरी अक्षांश। तो इसका मतलब है कि अपना राजस्थान का विस्तार जो होगा वो हंड्रेड परसेंट उत्तरी अक्षांश में होगा। तो यहां पर उत्तरी अक्षांश है, अच्छी बात है।
यहां पर भी उत्तरी अक्षांश है, देखो चीजों को समझना आसान निकलना ये भी ठीक है। यहाँ पे दक्षिणी अक्षांश है, इसका मतलब ये तो नहीं हो सकता। यहाँ पर भी दक्षिणी अक्षांश है, इसका मतलब ये तो नहीं हो सकता। या तो ऑप्शन होगा ए या ऑप्शन होगा बी, ये दो ही ऑप्शन होंगे यहां से। अब गुरुजी या तो ए हो गए बी हो गया। दूसरा राजस्थान कहां पर है, देखो या तो पूर्वी गोलार्ध में या पश्चिमी में, तो कौन से में है, पूर्वी में। तो यहां देखो ये पश्चिमी देशांतर और देखो पूर्वी गोलार्ध में जो देशांतर होंगी उनको बोलते हैं पूर्वी देशांतर, पश्चिमी देश गोलार्ध में जो देशांतर होंगी उनको बोलते हैं पश्चिमी देशांतर। तो यहाँ पे जो देशांतर होंगे उनको क्या बोलेंगे, पूर्वी देशांतर। तो बेटा यहाँ पे तो पश्चिमी देशांतर है, ये आपका पूर्वी देशांतर, इसका मतलब ऑप्शन तो बी हो जाएगा। अब गुरुजी क्या हुआ, तो बेटा देखो अब एक अक्षांश तो ये है और एक अक्षांश ये है जिनके बीच में राजस्थान है, इसका मान है 23 डिग्री और 3 मिनट और इसका मान है 30 डिग्री और 12 मिनट। तो ये तो हो गए उत्तरी अक्षांश। तो 23 डिग्री 3 मिनट से 30 डिग्री 12 मिनट उत्तरी अक्षांश। और देशांतरों की बात करें मेरे बच्चे तो इस प्रकार से आपके देशांतर आ जाएंगे, एक ये और एक ये। ये जो देशांतर है इसका मान होगा उनहत्तर डिग्री 30 मिनट और इसका मान है 78 डिग्री 17 मिनट। तो ये उनहत्तर डिग्री 30 मिनट से 78 डिग्री 17 मिनट, ऑप्शन बी जो है ये इसका सही जवाब हो जाता है, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहां से अगला प्रश्न है, राजस्थान का उत्तर दक्षिण एवं पूर्व पश्चिम का विस्तार है। राजस्थान का उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम के विस्तार की बात करें, ये अपना राजस्थान, उत्तर से दक्षिण का मतलब राजस्थान का सबसे उत्तरी बिंदु, ये सबसे उत्तरी बिंदु हो गया, और ये बिंदु आता है आपका कोणा गांव, और कोणा गांव पड़ता है गंगानगर के अंदर। ये हो जाएगा आपका दक्षिणी बिंदु, इसका नाम है बोरकुंडा गांव, बोरकुंडा गांव, और ये जो पड़ता है अपना बांसवाड़ा के अंदर। उसके बाद में पश्चिमी, पूर्वी और पश्चिमी की बात करें तो ये सबसे पूर्वी बिंदु है, इसका नाम है <clears throat> सिलान या सिलाना गांव, सिलाना गांव, ये पड़ता है धौलपुर के अंदर। और उसके बाद में एक इधर आपका पश्चिमी बिंदु है, ये हो गया आपका कटरा गांव, और ये पड़ता है आपके जैसलमेर के अंदर। इसका मतलब सबसे उत्तर से दक्षिण वाले बिंदु को मिला दें और पूर्व से पश्चिम वाले को मिला दें, यही तो होगा। तो ये तो हो जाएगा राजस्थान का उत्तर से दक्षिण का विस्तार, और ये हो जाएगा राजस्थान का पूर्व से पश्चिम या पश्चिम से पूर्व की ओर विस्तार। तो राजस्थान का उत्तर से दक्षिण के विस्तार की बात करें, उत्तर से दक्षिण का विस्तार जो है ये आपका आ जाता है 826 किलोमीटर। तो ये कितना हो गया 826 किलोमीटर, एक ही जगह है, इसका मतलब ऑप्शन सी। और ये तो हो गया 826 और ये हो जाएगा आपका पूर्व का विस्तार आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर। ये कितना हो गया आठ सौ उनहत्तर। यहां से एक प्रश्न और आता है कि दोनों रेखाएं जो है ये दो एक दूसरे को आपस में कहां पर काटते हैं, किस डिस्ट्रिक्ट में काटते हैं। तो बेटा याद रखना ये एक दूसरे को आपस में काटते हैं आपके नागौर के अंदर। जी, ये भी थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना।
हाँ जी, देखो आगे बढ़े, नेक्स्ट यहां पर आ जाता है अपना राजस्थान राज्य की कुल स्थलीय सीमा है। राजस्थान राज्य की कुल स्थलीय सीमा आ जाती है कि कुल स्थलीय सीमा जो है ये कितनी है। अब ये तो हो गया अपना राजस्थान, ये तो हो गया अपना राजस्थान, और इस राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा की बात करते हैं सब। स्थलीय सीमा ये आ जाती है 5920 किलोमीटर। कितनी है? 5920 किलोमीटर। तो ये आपका ऑप्शन ए हो गया इसका सही जवाब। इस 5920 किलोमीटर के अंदर एक तरफ अपना राजस्थान जो है ये बनाता है अंतर्राष्ट्रीय सीमा, ये क्या बनाता है? अंतर्राष्ट्रीय सीमा, और एक तरफ ये बनाता है अपना अंतर्राज्यीय सीमा, अंतर्राज्यीय सीमा। यहां पर अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करें तो 1070 किलोमीटर है और अंतर्राज्यीय की बात करें तो 4850 किलोमीटर आ जाती है। तो राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा कितनी है? 5920, जिसमें से 1070 किलोमीटर अंतर्राष्ट्रीय सीमा है और 4850 की बात करें ये अंतर्राज्य। अंतर्राष्ट्रीय का मतलब है वह सीमा जो दो देशों के मध्य है। इधर भी देश है पाकिस्तान, तो यहाँ पे पूछा जाए कि किस देश के साथ लगती है सीमा, तो मेरे लाडलो याद रखना इस सीमा लगती है पाकिस्तान के साथ। और यदि अंतर्राज्यीय की बात करें जब सीमा लगती है राज्यों के साथ, और राजस्थान की सीमा जो लगती है एक तो लगती है अपने पंजाब के साथ, एक अपने लगती है हरियाणा के साथ, एक लगती है अपनी यूपी के साथ, एक लगती है एमपी के साथ, और एक सीमा लगती है अपनी गुजरात के साथ। इसके अंदर एमपी के साथ सोलह किलो, सोलह सौ किलोमीटर है जो कि सबसे लंबी है, सबसे लंबी है। इसके अलावा यदि हम पंजाब के साथ नवासी किलोमीटर है जो कि अपनी सबसे छोटी सीमा आती है, सबसे छोटी सीमा आ जाती है। तो ये कुछ बातें यहां से निकल करके आ गई हैं। तो राजस्थान की स्थलीय सीमा 5920, इसी के आधार पर यदि हम बात करें कि राजस्थान कैसा स्टेट है, तो याद रखना राजस्थान जो है ये लैंड लॉक स्टेट है। लैंड लॉक का मतलब होता है स्थल आबद्ध, जिसकी सीमा कैसी हो, स्थलीय सीमा हो। तो राजस्थान लैंड लॉक स्टेट है, ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। चलो आगे जी बेटा, आगे देखो नेक्स्ट यहां पर आता है भारत व पाकिस्तान के मध्य स्थित सीमा को किस नाम से जाना जाता है। यहां से देखो, ये तो है अपना भारत और पाकिस्तान की बात करें, यही तो हो गया अपना, ये तो इधर हो गया अपना भारत और इधर हो गया अपना पाकिस्तान। और इस भारत और पाकिस्तान के बीच में जो सीमा लगती है ना, इस सीमा को क्या कहा जाता है, इसी की बात करें तो बेटा इसको कहा जाता है अपने रेड क्लिफ रेखा के नाम से जाना जाता है। इसको क्या कहते हैं, रेड क्लिफ रेखा के नाम से जाना जाता है जी। यही रेड क्लिफ रेखा है जो अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। यही रेड क्लिफ रेखा है जो कि अपने जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान और गुजरात के साथ सीमा बनाती है। ठीक है जी, तो इसको क्या बोलते हैं, रेड क्लिफ रेखा। ऑप्शन सी जो है ये इसका सही जवाब हो जाएगा। एक यहाँ पर है डुरंड रेखा, तो डुरंड रेखा जो है ये किसके बीच में है, ये अपन कह सकते हैं पाकिस्तान व अफगानिस्तान के बीच में। ये क्या कह सकते हैं, अफगानिस्तान, अफगानिस्तान एवं पाकिस्तान, एवं पाकिस्तान। और इन दिनों पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मध्य विवाद चल रहा है इसी डुरंड रेखा के ऊपर। सुना होगा कि पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक कर दी थी अफगानिस्तान के अंदर, तो अफगानिस्तान के जो लड़ाकू हैं उन्होंने इस डुरंड रेखा के ऊपर पाकिस्तानी सैनिकों को पीछे खदेड़ दिया। तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ये पीओके पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर का इलाका है। यदि वो जो जिस दिन वो हिस्सा हमारे हिस्से में आ जाएगा तब ये सीमा हो जाएगी भारत और अफगानिस्तान के बीच में, लेकिन अभी ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच के अंदर है। और मैकमोहन की बात करें तो मेरे बच्चों ये यहां से आ जाएगी भारत और चीन के बीच में। ये किसके बीच में है, भारत और चीन के बीच में आ जाती है। तो इतनी सी बात यहां पर आ जाती है। चलें आगे, ओके बेटा नेक्स्ट आगे देखो। नेक्स्ट है राजस्थान में थार का मरुस्थल राज्य के कितने प्रतिशत भूभाग पर फैला है तथा यहां राजस्थान की कुल कितनी जनसंख्या निवास करती है। अब सिंपल सा प्रश्न यहां पर है, यदि हम राजस्थान के भौतिक प्रदेशों की बात करें, राजस्थान के भौतिक प्रदेश, राजस्थान के भौतिक प्रदेश, इसका मतलब है कि राजस्थान जो है, इस राजस्थान को धरातलीय बनावट के आधार पर, धरातलीय स्वरूप के आधार पर, धरातलीय उच्चावच के आधार पर कितने भागों में बांटा गया। भौतिक स्वरूप का मतलब होता है कि किसी भी प्रदेश को धरातलीय बनावट के आधार पर, धरातलीय बनावट के आधार पर उसका वर्गीकरण किया जाना, इसको क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं इसको भौतिक प्रदेश। अब राजस्थान के भौतिक प्रदेशों की बात करें तो मोटे तौर पर राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को चार भागों में बांटा गया है। चार भाग हैं। अब कौन-कौन से चार भाग हैं, तो बेटा राजस्थान के पश्चिमी भाग में एक मरुस्थलीय हिस्सा आता है जिसको बोलते हैं पश्चिमी मरुस्थल। ये बोलते हैं पश्चिमी मरुस्थल। और पश्चिमी मरुस्थल जो है ये थार का मरुस्थल भी कहलाता है क्योंकि भारत के थार के मरुस्थल का हिस्सा है। फिर राजस्थान के मध्यवर्ती भाग से होकर के एक पर्वत श्रृंखला गुजरती है और इस पर्वत श्रृंखला को कह दिया जाता है अरावली पर्वतमाला। इसको बोलते हैं अरावली पर्वतमाला। उसके बाद में राजस्थान के दक्षिण और पूर्वी भाग में एक नदियों के द्वारा निर्मित विस्तृत मैदान है और इसको बोलते हैं पूर्वी मैदान। इसको क्या बोलते हैं? पूर्वी मैदान। और उसके बाद में राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी भाग में एक उच्च मैदानी भाग है, उच्च पठारी भाग है, जिसको उच्च मैदानी या उच्च पठारी दोनों बोल सकते हैं, और इसको कहा जाता है दक्षिणी पूर्वी पठार। अब यहां पर आता है कि इनका एरिया कितना है, इनका क्षेत्र कितना है, क्या-क्या बातें यहां से आते हैं उनको देखो। तो पश्चिमी मरुस्थल जो है इसका क्षेत्र की बात करें तो बेटा इसका क्षेत्र राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का लगभग इकसठ प्रतिशत के आसपास है। और यहां पर यदि हम जनसंख्या की बात करें तो मेरे बच्चों यहां पर जनसंख्या जो है ये लगभग चालीस प्रतिशत के आसपास आ जाती है। यदि हम अरावली की बात करें तो इस अरावली क्षेत्र का यदि क्षेत्र की बात करें तो लगभग नौ प्रतिशत के आसपास है और जनसंख्या की बात करें तो लगभग दस प्रतिशत के आसपास आ जाती है। पूर्वी मैदानी भाग के क्षेत्र की बात करें तो लगभग तेईस प्रतिशत क्षेत्र है और यहाँ पे जनसंख्या की बात करें तो मेरे बेटा जनसंख्या लगभग चालीस प्रतिशत के आसपास है। दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग इसके क्षेत्र की बात करें तो लगभग सात प्रतिशत एरिया है और यदि यहाँ पे जनसंख्या की बात करूं तो लगभग राजस्थान की दस प्रतिशत के आसपास जनसंख्या यहाँ पे निवास करती है। अब यहाँ देखो, इसका मतलब यहाँ पर इकसठ परसेंट और चालीस, तो इकसठ और चालीस कहाँ पर है? पहले में, तो ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही जवाब। लेकिन इसके साथ साथ आपको थोड़ा सा ये भी याद रखना कि पूर्वी मैदानी भाग की बात करें, यहाँ एरिया कम है, जनसंख्या ज्यादा है, तो यहाँ पर अपना हो जाएगा सर्वाधिक जनघनत्व, सर्वाधिक जनघनत्व वाला जो भौतिक प्रदेश यहीं पर है। और यहाँ देखो एरिया ज्यादा है और जनसंख्या कम है, तो यहाँ पर न्यूनतम जनघनत्व है, तो राजस्थान में न्यूनतम जनघनत्व की बात करें, घनत्व घनत्व ये कहां पर है? इसके अंदर। अब मैदानी क्षेत्र है तो उपजाऊ होगा, कृषि का विकास भी हुआ होगा, औद्योगिक विकास भी हुआ होगा, और ये मरुस्थलीय क्षेत्र है तो यहाँ पे जनसंख्या कम है और ये मैदानी क्षेत्र जनसंख्या ज्यादा है। तो आपके प्रश्न एक बार ऐसा और बनता है मेरे बच्चों कि किसी स्थान की धरातलीय बनावट क्या वहां पर पाई जाने वाली जनसंख्या और उसके घनत्व को प्रभावित करते हैं क्या? जी हाँ, यदि किसी क्षेत्र का धरातलीय बनावट अच्छी होगी, मैदानी होगी, उपजाऊ होगी, तो वहां पे जनसंख्या का घनत्व अधिक होगा। और यदि किसी स्थान की धरातलीय बनावट उबड़ खाबड़ होगी, रेतीला भूभाग होगा, उपजाऊपन होगा, तो जाहिर सी बात है वहां पर डेंसिटी जो है वो लो पाई जाएगी। तो इस प्रश्न को इस प्रकार से भी आपको ध्यान में रखना है। चले बढ़े आगे जी, आगे देखो मेरे बच्चों, नेक्स्ट यहां पर आ जाता है आपका हाँ जी, आगे देखो, राजस्थान में अरावली पर्वतमाला राज्य के कितने प्रतिशत भूभाग पर विस्तृत है? राजस्थान के अंदर अरावली पर्वतमाला की बात करें तो कितने प्रतिशत भूभाग पर विस्तृत है? तो यहीं से अभी पढ़ के गए कि अरावली का एरिया लगभग कितना आता है, नौ प्रतिशत के आसपास। तो बेटा यहाँ पे जवाब हो जाएगा आपका नौ प्रतिशत, ऑप्शन बी जो होगा ये इसका सही जवाब आता है। चलो आगे देखो, नेक्स्ट यहां पर आता है कि राजस्थान में छप्पन का मैदान किन जिलों के अंदर स्थित है। यदि हम बात करें छप्पन का मैदान, ये जो छप्पन का मैदान है, एक तो याद रखना बेटा इसका निर्माण किसके द्वारा किया जाता है, तो इसका निर्माण किया जाता है माही नदी द्वारा, माही नदी द्वारा जी। इसका मतलब माही नदी के द्वारा निर्मित मैदान जो है उसको बोलते हैं छप्पन का मैदान। और माही नदी का विस्तार उदय अपना बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ और डूंगरपुर क्षेत्र में है। तो यहां से देखो चित्तौड़गढ़ और बांसवाड़ा होगा क्या? ये तो नहीं होगा, ये होगा, ये होगा, लेकिन ये नहीं होगा। तो बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ ऑप्शन हो जाएगा ए। इसका मतलब ऑप्शन ए बांसवाड़ा और प्रतापगढ़। वैसे बताऊं यहां से, जैसे ये अपना दक्षिणी राजस्थान है बेटा, यहां पर अपना जिला पड़ता है बांसवाड़ा, इधर जिला अपना है प्रतापगढ़ और इधर अपना जिला आता है डूंगरपुर। और माही नदी जो है वो इस प्रकार से चली जाती है। यहां से ये भी देखना, ये जो माही नदी है, इस माही नदी के किनारे बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ में माही नदी के जो किनारे हैं इनको बोलते हैं कांठल। प्रश्न ये भी आ सकता है कांठल क्या है, तो बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ के बीच में माही नदी के किनारे जो आते हैं, किनारों का मैदान जो है उसको बोलते हैं कांठल। और इसी डूंगरपुर और बांसवाड़ा के बीच, डूंगरपुर और बांसवाड़ा के बीच इस माही नदी के किनारे जो है या किनारों का मैदान जो है उसे कहा जाता है मेवल। तो यहाँ पे कांठल भी आता है, मेवल भी। पूछ लेते हैं कांठल कहाँ पर है, तो डूंगरपुर और बांसवाड़ा के बीच माही नदी के किनारों वाला एरिया है। पर कांठल कहाँ पर, सॉरी मेवल कहाँ पर, डूंगरपुर बांसवाड़ा के बीच में माही नदी के किनारे से है। और कांठल तो प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा के बीच में आ जाते हैं। यहाँ पर यदि हम बात करें मेरे बच्चों कि भाई छप्पन का मैदान, तो बेटा इस बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ के अंदर एक विस्तृत मैदान है और उसको हम बोलते हैं छप्पन का मैदान। तो ये माही नदी के द्वारा निर्मित है और पूछा जाए कहां पर है, तो अब जवाब हो जाएगा बांसवाड़ा और प्रतापगढ़। यहां से ऑप्शन में यदि बांसवाड़ा और डूंगरपुर होता तो भी नहीं करना, ये तो चलो अच्छी बात है, डूंगरपुर और उदयपुर था, चित्तौड़गढ़ और बांसवाड़ा था, हो सकता है बांसवाड़ा और डूंगरपुर भी होता तो भी हमें क्या करना था, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ ही करना था। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, आगे देखो, नेक्स्ट है राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी भाग में स्थित हाड़ौती के पठार में कौन सी मिट्टी पाई जाती है। हाड़ौती के पठार की बात करें, यहाँ पे कौन सी मिट्टी पाई जाती है, इसको लेकर के बात यहाँ से आ जाती है जी, है ना। अब देखो इसका मतलब है, एक तो हम बात करते हैं अपने राजस्थान का मैप बना लेते हैं छोटा सा, यहाँ पर बना दिया।
अब इसके अंदर देखें कि दक्षिणी पूर्वी भाग, दक्षिणी पूर्वी भाग का मतलब इस क्षेत्र की चर्चा कर रहे हैं, और ये आपका क्षेत्र आता है हाड़ौती, यही तो है, इसी को तो बोलेंगे हाड़ौती क्षेत्र। तो इस हाड़ौती क्षेत्र के अंदर मिट्टी कैसी पाई जाती है, तो मेरे गुलगुलो यहाँ पर मिट्टी जो पाई जाती है वो है काली। अब यहाँ पर ऑप्शन कौन सा, मध्य काली, तो मध्यम काली, तो हम कहाँ पे चले जाएंगे, मध्यम काली के अंदर। इस मध्यम काली मिट्टी की बात करें तो एक तो ये याद रखना कि कपास की, कपास की खेती हेतु, कपास की खेती हेतु इसको उत्तम माना जाता है। एक याद रखना, ये जो काली मिट्टी है ये इसकी जल ग्रहण क्षमता, जल ग्रहण या जल धारण क्षमता की बात करें, धारण क्षमता ये सर्वाधिक होती है, और जल ग्रहण या जल धारण क्षमता सर्वाधिक होने के कारण इसमें नमी जो है वो लंबे समय तक टिकी रहती है। एक इसी काली मिट्टी की बात करें, इसे अपने आप, इसे अपने आप जुतने वाली, जुतने वाली मिट्टी के रूप में भी इसको जाना जाता है जी। और एक आता है कि सर मध्यम काली है तो इसका रंग काला है, तो रंग काला होने का, होने का कारण क्या है इसकी बात करें तो रंग काला होने का कारण मानता है, मानते हैं लोहांस। क्या मानते हैं? लोहांस की उपस्थिति। अर्थात लोहांस की उपस्थिति का इसका मतलब ये हुआ कि ये जो मिट्टी थी, ये जो लावा है, इस लावा से निर्माण हुआ है, लावा से निर्मित मिट्टी है, और जो लावा है इसके अंदर पाया जाता है लोहांस। अर्थात किसी जमाने में यहाँ पे ज्वालामुखी आए होंगे, उससे लावा निकला होगा, लावा के जमने पर वो जब चट्टानें बनी होंगी, धीरे धीरे उन चट्टानों को टूट करके यहाँ पर मिट्टी कैसी बन गई, काली। तो यहाँ से इसमें लोहांस के कारण हम मानते थे कि लावा से निर्मित। तो प्रश्न ऐसे भी आ सकता है कि लावा निर्मित मिट्टी कौन सी है, काली मिट्टी है, इसमें लोहांस है, ये सब बातें यहाँ से आ जाती हैं। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी जो होगा ये इसका सही जवाब है। और इसी काली मिट्टी के अंदर यहाँ पे सबसे यदि याद रखना, यहाँ पर इसकी जल धारण क्षमता अधिक है, तो यहाँ पर सबसे ज्यादा व्यापारिक फसलों का उत्पादन भी किया जाता है, व्यापारिक फसलें बोई जाती हैं। और इन व्यापारिक फसलों की बात करें तो इनमें मसाले जो हैं वो नंबर एक पे आते हैं, तभी तो हाड़ौती में सबसे अधिक मसालों का उत्पादन किया जाता है। राइट बेटा, चलो आगे जी बेटा, आगे देखो नेक्स्ट यहां पर है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है। एक तरफ पठार और एक तरफ उसकी अवस्थिति, एक तरफ पठार है और एक तरफ उसकी अवस्थिति। अवस्थिति का मतलब है वो है कहां पर, ये बात यहां से आ जाता है। उड़िया एवं आबू का पठार ये कहां पर है, सिरोही के अंदर है, एग्जैक्ट सही है। उड़िया की बात करें तो इसके साथ याद रखना ये राजस्थान का सबसे ऊंचा पठार है, सबसे ऊंचा पठार है, इसकी ऊंचाई आती है 1360 मीटर। जी आबू के पठार की बात करें तो इसकी ऊंचाई जो आती है ये आती है आपके 1200 मीटर। और एक इस आबू के पठार के साथ आता है कि यह जो है यह बैथोलिथ संरचना है, बैथोलिथ संरचना है। गुरुजी बैथोलिथ संरचना का मतलब क्या हुआ बेटा, क्या होता सुनो, जैसे ये धरातल है अपना और नीचे भूगर्भ के अंदर है लावा, ये लावा बाहर आता है ज्वालामुखी प्रक्रिया से और बाहर आ जाएगा तो इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, ज्वालामुखी। लेकिन कई बार क्या होता है कि लावा बाहर नहीं आता है और ये लावा पृथ्वी के भूगर्भ के अंदर ही रह जाता है और पृथ्वी के भूगर्भ में रहने के बाद में अंदर ही जमा हो गया, तो यहां पर ये क्या हो गया, लावा का जमाव। तो जब पृथ्वी के भूगर्भ में लावा का जो जमाव होता है उससे भूगर्भिक आकृतियां जो बनती है उनके नाम है, जैसे बैथोलिथ है, लैकोलिथ है, लेपोलिथ है, सील है, डाइक है। तो भूगर्भ लावा का भूगर्भिक रूप से जमाव होने से भूगर्भिक जो भू आकृतियां बनती हैं, जो भू स्ट्रक्चर बनती हैं, जो संरचनाएं बनती हैं, उनको अलग अलग नाम से जाना जाता है। लैकोलिथ, लेपोलिथ, बैथोलिथ, सील, डाइक, ऐसे नाम से हैं। तो उनमें से एक रचना आती है जिसको बोलते हैं बैथोलिथ। बैथोलिथ ये गुम्दागार के रूप में आ जाती है साहब। अब गुरुजी ये तो अंदर था, फिर बाहर कहां से आया? तो समय के साथ ये जो अपना धरातल था ये किस अपरदन हो गया, ये तो कट गया, और कटने के बाद में ये संरचना अपने कहां पर आ गई, बाहर आ गई, ये धरातल पर आ गई। तो अब ये कैसी संरचना हो गई, बैथोलिथ संरचना आ जाती है। एक तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है भाई। चलो आगे देखो, उसके बाद एक आता है भोराट का पठार। भोराट का पठार ये कहां पर है, उदयपुर राजसमंद। जी हाँ, ये हम बात करें तो गोगुंदा उदयपुर से, गोगुंदा उदयपुर से कुंभलगढ़, कुंभलगढ़ राजसमंद के बीच में एक पठार है और उसको क्या बोलते हैं, भोराट का पठार कहा जाता है। मैसा का पठार, मैसा का पठार भीलवाड़ा में नहीं है भैया, मैसा का पठार तो है ये आपके चित्तौड़ में है। और मैसा के पठार की ओर बताऊं तो ये अपर्दित पठार है, अपर्दित और कटा फटा पठार है। अब अपर्दित एवं कटा फटा पठार है किससे, तो याद रखना यहाँ पर एक नदी आती है इसका नाम है गंभीरी नदी। मुख्य रूप से गंभीरी नदी से कटा फटा पहाड़ है और इसी मैसा के पठार के ऊपर आपका चित्तौड़ का दुर्ग स्थित है, चित्तौड़ का दुर्ग स्थित है। तो लसाड़िया कहां पर है, उदयपुर और प्रतापगढ़ के अंदर। जी, तो आपका ऑप्शन सी जो होगा ये इसका सही जवाब है कि कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। तो मेरे बच्चों जवाब क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। चलें आगे, ओके।
आगे देखो नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक राजस्थान की जलवायु को प्रभावित करता है। यहां पे कुछ कारक हैं दे रखे हैं कि जो राजस्थान की जलवायु को प्रभावित करते हैं, उनकी बात करें साहब। कौन सा कारक है जो राजस्थान की जलवायु को प्रभावित करता है। सबसे पहले यहां देखो राजस्थान की जलवायु की चर्चा कर लेता हूं मैं। एक तो यहां से आता है कि अपने राजस्थान की जलवायु जो है ये है कैसी, तो बेटा राजस्थान की जलवायु तो है तो एक जैसी, लेकिन अलग-अलग परिस्थितियों के आधार पर उसे हम जो है ना अलग-अलग नाम से जान सकते हैं। जैसे एक तो मैं यहां पर कह सकता हूं राजस्थान की जलवायु जो है उष्ण एवं शुष्क या अर्ध शुष्क कह सकता हूं, क्योंकि गर्मी ज्यादा है और बारिश थोड़ी सी कम होती है। राजस्थान की जलवायु की बात करें, इसको मैं मानसूनी जलवायु भी कह सकता हूं, क्योंकि मौसमी घटनाओं के साथ इनमें परिवर्तन हो जाता है। राजस्थान की जलवायु की बात करें तो बेटा इसको मैं कह सकता हूं शीतोष्ण, शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु भी कह सकता हूं, तो बेटा मैं इसको उपोष्ण जलवायु भी कह सकता हूं। मतलब अलग-अलग परिस्थितियों के आधार पर, अलग-अलग मापदंडों के आधार पर तीन चार पांच प्रकार से चार नामों के आधार पर हम इनको राजस्थान की जलवायु को डिफाइन कर सकते हैं कि जी ऐसा है। ये उपोष्ण गर्मी की स्थिति, गर्मी की अवधि के आधार पर है, शीतोष्ण अक्षांशों की स्थिति के आधार पर है, मानसूनी अपने यहाँ पर घटने वाली घटनाओं के आधार पर है, शुष्ण एवं शुष्क, ए, शुष्ण एवं सु-, ए, उष्ण एवं शुष्क की बात करें तो ये वर्षा और तापमान के औसतता के आधार पर है। अब यहां से आता है कि गुरुजी इसको प्रभावित करने वाले कारक, तो पहला कारक अक्षांशीय स्थिति जी ये करता है, क्योंकि राजस्थान अक्षांशों में है कहां पर, राजस्थान अक्षांशों में शीतोष्ण कटिबंधीय अक्षांशों में है, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु होगी। शीतोष्ण कटिबंध का मतलब ऐसी परिस्थितियां जहां पे लगभग छह महीने गर्मी और छह महीने सर्दी के आसपास की स्थितियां होती हैं। समुद्र से दूरी, जी समुद्र से दूरी भी प्रभावित करती है सब। समुद्र से दूरी की बात करें ये भी प्रभावित करती है। यदि राजस्थान समुद्र के नजदीक होता तो अपने यहाँ पे शुष्क नहीं होती, आर्द्रता होती, क्योंकि समुद्री नमी यहाँ पर होती, लेकिन समुद्र के से दूर है इसलिए अपने यहाँ पर शुष्क पाई जाती है। दूसरा अपने यहाँ पर ये कहें कि मानसूनी भी कह सकते हैं, और इसके अलावा महाद्वीपीयता का प्रभाव नहीं पड़ता, ये भी याद रखना। अरावली पर्वतमाला की स्थिति ये भी है, इसका मतलब उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी जो होगा ये इसका सही जवाब हो जाएगा जी। ये बात यहां से आ जाती है।
हाँ जी, चलो आगे देखो। नेक्स्ट यहां पर आता है निम्नलिखित जिले में से कौन सा युग्म असुमेलित है, अर्थात जिले हैं और जलवायु है, जिले हैं और यहाँ पे जलवायु है, अर्थात राजस्थान के अंदर सामान्यतः कुछ जलवायु का वर्गीकरण किया गया है उसके आधार पर है। जैसे मैं कहूं, देखो बेटा एक मैं थोड़ा सा चित्र बना देता हूं, ये अपना राजस्थान है और इस राजस्थान के अंदर मैं एक छोटा सा डायग्राम बनाता हूं, उसके आधार पर कुछ समझने की कोशिश करनी है आपको। जैसे सामान्यतः मैं कहूं कि ये जो इलाका है यहां पर एकदम शुष्क जलवायु पाई जाती है, ये जो जलवायु इलाका है यहाँ पे शुष्क जलवायु है। ये जो इलाका आ जाता है यहां पर मैं कहूं अर्ध शुष्क आ जाती है। अरावली क्षेत्र की बात करूं तो मैं कह दूं यहां पर उपार्द्र जलवायु पाई जाती है। इस प्रकार से यदि मैं ये निकाल दूं तो ये हो जाएगा आर्द्र जलवायु, और ये दक्षिण का हिस्सा और दक्षिण पूर्व का यहां पर बोल दूं अति आर्द्र। ये थोड़ा सा आपको चित्र बनाया है और इस चित्र के आधार पर इन जिलों की लोकेशन को फाइंड आउट करना होगा, क्योंकि हम जिलों को न पढ़ करके हम लोग राजस्थान की स्थिति के आधार पर जलवायु को डिफाइन करते हैं और उसके बाद जब एरिया हमें पता होगा तो फिर हम लोग इसको निकाल लेंगे। अब देखो भाई कौन सा युग्म असुमेलित है, जयपुर अर्ध शुष्क की बात करें एक तो ये। अब यहां पर बात करें जयपुर जो है ये कौन से क्षेत्र में आता है, अरावली क्षेत्र में है भाई, ये इस अरावली क्षेत्र में है। जब भौतिक प्रदेश पढ़ते हैं तो अरावली पर्वतमाला का विस्तार कहां पर आता है, जयपुर में आता है, या फिर जयपुर का विस्तार किसमें आ जाता है, अपने पूर्वी मैदानी भाग में। जयपुर को हम अरावली में भी पढ़ते हैं और जयपुर को हम पूर्वी मैदानी भाग में भी पढ़ते हैं। जयपुर जो है इसको हम कहाँ पढ़ते हैं, अरावली में भी पढ़ते हैं मेरे गुलगुलो, और इसको पूर्वी मैदानी भाग में भी पढ़ते हैं। इसका मतलब है, और अर्ध शुष्क के अंदर, तो इसका मतलब इस क्षेत्र में तो अरावली के ये इलाका जो है ना ये अरावली के पूर्व का है, इसका मतलब यहां भी नहीं होगा। तो यही हो गया आपका सवाई माधोपुर। सवाई माधोपुर देखो सवाई माधोपुर यहां पर है तो कौन सा हो गया, आर्द्र। उसके बाद बांसवाड़ा, ये बांसवाड़ा इधर कौन से में जाएगा, अति आर्द्र में, और जैसलमेर यहाँ पर है तो कौन सा हो गया, शुष्क जलवायु। इसका मतलब है जिले रटने के बजाय हमें जो है ना जलवायु की स्थिति को रटना होगा। जलवायु की स्थिति को रटने का मतलब है जलवायु की स्थिति को समझना होगा, क्योंकि जलवायु को जिलों की सीमा के साथ नहीं बांधा जा सकता। कहने का समझ रहे हो, क्योंकि जिला ऐसा तो है नहीं कि भाई जैसलमेर से इधर एक पैर रखते बाहर आ गए तो किसी दूसरी जलवायु प्रदेश में आ गए, नहीं, जलवायु को जिलों की स्थिति के आधार पर नहीं बांटा सकता, उसको एरिया के आधार पर बांटा जाता है। तो हमें उसके आधार पर इसको थोड़ा सा देखना होगा जी कैसा प्रश्न है और कैसे ऑप्शन है, क्योंकि कहने का कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे ऑप्शन के ऊपर ज्यादा डिपेंड करता है। तो आपको सामान्य परिस्थितियों के अंदर ये इलाका याद रखना होगा, ठीक है।
आगे देखो मेरे बच्चों, नेक्स्ट है राजस्थान में ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली अत्यंत गर्म एवं धूल भरी हवाओं को स्थानीय भाषा में क्या बोलते हैं? तो हम लोग क्या बोलते हैं उसको? लू बोलते हैं। बबूलिया क्या होता है? बबूलिया का मतलब है अपने ग्रीष्म काल, अपने ये जो ग्रीष्म काल है, इस ग्रीष्म काल में जो अपने छोटे चक्रवात होते हैं, छोटे चक्रवात, उनको क्या बोलते हैं बेटा? बबूलिया कहा जाता है। तो ग्रीष्म काल में पश्चिमी राजस्थान के अंदर एक गोलाकार चक्रवात चलते हैं, उनको तो हम बोलते हैं भबूलिया। और ग्रीष्म काल में अपने राजस्थान में अत्यंत गर्म धूल भरी हवाएं चलती हैं, उनको हम लोग क्या बोलते हैं? लू बोलते हैं। लू ही बोलते हैं या आंधी बोलते हैं? लू, धूल भरी हवाओं को क्या बोलते हैं? लू बोलते हैं। सब अत्यंत गर्म बोलता है। यहाँ पे देखो आंधी भी बोल देते हैं, हो सकता है कोई बच्चा कैसा धूल भरी हवाएं चलती हैं उनको तो आंधी बोलेंगे, लेकिन यहाँ देखो क्या है, अत्यंत गर्म है, अत्यंत गर्म है। तो ये तो शब्द है ना, ये शब्द कहां पर लेकर के आ गया? लू के ऊपर। तो अत्यंत गर्म तो लू है, आंधी जो है, आंधी जरूरी नहीं गर्म ही हो। आंधी जब आती है कई बार हमें लगता है आंधी आई है, हाँ यार कुछ ठंडा मौसम भी आया है। तो आंधी अत्यंत गर्म के साथ नहीं होगी। अत्यंत गर्म का मतलब हमें कहाँ जाना है? लू के साथ जाना है। आगे देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट यहां पर है निम्नलिखित में से मानसून की कौन सी शाखा राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा करती है? जी यहां से मैं बात करता हूं, एक नक्शा बनाता हूं भारत का। जी ये नक्शा हो गया, चलो नक्शा बना दिया भारत का सुंदर सा। जी बेटा इधर अरब सागर है, इधर बंगाल की खाड़ी और ये आपका हिंद महासागर। अब क्या होता है, ग्रीष्म काल में यहां पे तापमान, इस क्षेत्र में तापमान हो जाता है अधिक, और तापमान अधिक होने पर यहां पर वायुदाब कम होता है, और वायुदाब कम होने पर ये जो क्षेत्र है हवाओं को अपनी ओर आकर्षित करता है। तो हवाएं जो हैं इस जलीय क्षेत्र से जाती हैं, क्योंकि ग्रीष्म काल में यहाँ पे तापमान जो है ये कम है, तापमान कम है तो यहाँ पर वायुदाब थोड़ा अधिक है, और हवा हमेशा उच्च वायुदाब से न्यून वायुदाब की ओर चलती है, तो हवाएं इधर से चलने लग जाती हैं। इस प्रकार से हवाएं चलने लगी। जो हवाएं अरब सागर के ऊपर से जाती हैं उनको तो बोल देते हैं अरब सागर की शाखा, और जो हवाएं बंगाल की खाड़ी के ऊपर से आते हैं उनको बोल देते हैं बंगाल की खाड़ी की शाखा। इसका मतलब है, एक तो ये हो गया कि भैया राजस्थान में मानसून की कौन सी शाखा, तो अपने यहाँ पर अब ये जो हवाएं अरब सागर के ऊपर से आती है तो नमी लेकर के आती है और नमी युक्त हवाओं को बोलते हैं मानसून। बंगाल की खाड़ी के ऊपर से आते हैं तो ये भी नमी लेकर के आते हैं तो उनको बोलते हैं मानसूनी शाखा, बंगाल की खाड़ी की मानसूनी शाखा। ये अपना हो गया राजस्थान। अब ये अरब सागर इधर तो हो गया अपना अरब सागर की शाखा, तो इस अरब सागर की शाखा की विशेषता आती है कि ये राजस्थान में सबसे पहले प्रवेश, तो सबसे पहले प्रवेश तो कौन सी करती है? अरब सागर की, क्योंकि हवा ऐसे चल रही है तो सबसे पहले प्रवेश कौन सी करती है? अरब सागर की। और एक आती है कि सर्वाधिक आर्द्रता, ये सर्वाधिक आर्द्रता लेकर के आती है। नमी जो है ये सबसे अधिक कौन लेकर के आती है? अरब सागर, क्योंकि इसको सिर्फ इतनी ही दूरी तय करनी है, क्योंकि जब मानसूनी हवाएं आती हैं जैसे समुद्र के बाद स्थलीय भाग में प्रवेश करेंगी, स्थलीय भाग से टकरा करके वर्षा करनी प्रारंभ कर देती है। लेकिन इनको तो सिर्फ मात्र लगभग समुद्र से दूरी अपनी ढाई सौ से सॉरी साढ़े औसतन साढ़े तीन सौ मीटर किलोमीटर है, तो यहाँ पर इतनी दूरी तय करनी पड़ती है, तो सबसे अधिक आर्द्रता लेकर के आती है, सबसे पहले प्रवेश करती है। तो अपने माइंड में यही आएगा कि सबसे अधिक आर्द्रता लेकर के आते हैं तो बारिश सबसे अधिक होगी, लेकिन बेटा नहीं, क्योंकि ये जो हवाएं हैं इन हवाओं के मार्ग में वर्षा कराने के लिए कोई बाधा नहीं है, अपने बीच में अरावली है, तो ये हवाएं जो है इस अरावली के समानांतर आगे निकल जाती हैं, तो अरब सागर की शाखा से बारिश कम होती है। लेकिन इधर देखो, यहां पर ये जो बंगाल की खाड़ी की शाखा है ये इस प्रकार से आगे से घूमती है हिमालय पर्वतमाला के सारे सारे, और फिर ये आगे आती है, तो ये इसको तो यहां तक आने में लग गया और ये घूम करके आई तो ये लेट पहुंचती है। एक जब तक ये यहां तक आती है तो यहां से लेकर के और यहां तक वर्षा करती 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 आएगी, तो इसमें आर्द्रता की मात्रा क्या हो गई? कम हो गई। इसीलिए बंगाल की खाड़ी में आर्द्रता कम है और अरब सागर में ज्यादा है। लेकिन इस बंगाल की खाड़ी से वर्षा ज्यादा होती है, क्योंकि जैसे ये हवा आई, आने के बाद किससे टकराती है? अरावली से। इसका मतलब ये तो अरावली है और ये अरब सागर की शाखा आ रही है, समझना देखो साथ साथ आएगी। अब इसको टकराने के बाद आगे जाना है तो बाधा का काम कर रही है, आगे जाना है तो हवा को ऊपर उठना पड़ेगा और हवा जब ऊपर उठेगी तो ठंडी होती है, ठंडी होने से उसमें संघनन की प्रक्रिया होती है और संघनन की प्रक्रिया के फलस्वरूप जलवाष्प बूंदों में बदलती है और बूंदों से बारिश होती है। तो इससे टकराने के बाद इस क्षेत्र में ये बारिश करती है और सबसे अधिक वर्षा इसी से होती है। तो अपना आ जाएगा बंगाल की खाड़ी की शाखा से। तो सबसे अधिक वर्षा जो है ये अपने होती है बंगाल की खाड़ी की शाखा से। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा बेटा? बी। ये मैंने आपको बता दिया क्यों होती है, उसका रीजन क्या है और अरब सागर शाखा से कम क्यों होती है, पहले कौन सा आता है, ये सब बातें मैंने आपको यहां से बताई है। चलिए आगे, ओके आगे देखो नेक्स्ट है, शीत ऋतु में भूमध्य सागर से उठने वाले पश्चिमी विक्षोभ से होने वाली माउट से किस फसल को लाभ मिलता है? चलो एक छोटा सा चित्र बनाता हूं। ये अफ्रीका महाद्वीप है, ये अरब प्रायद्वीप का हिस्सा है, ये भारत का हिस्सा है जी, इस प्रकार से।
हो गया भाई। यहां पर एक पठार आता है जिसका नाम है पामीर का पठार जी। इधर आपका एक सागर आता है जिसका नाम है भूमध्य सागर। बीच में एक सागर और आता है जिसका नाम है कैस्पियन सागर, ठीक है जी। अब शीतकाल में किसकी बात करूं, इस शीतकाल में इस भूमध्य सागर में, शीतकाल में भूमध्य सागर में चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। किसकी होती है? चक्रवात। और चक्रवात को ही क्या बोलते हैं? विक्षोभ। ये जो विक्षोभ है, यहां देखो भारत के कौन सी दिशा में है, तो आप कहोगे सर भारत के तो पश्चिम में है, इधर ही है ना भाई। ये तो भारत का तो कौन सी डायरेक्शन है, ये भारत का पूर्व है, और ये भारत की कौन सी डायरेक्शन है, पश्चिम है। इसीलिए जो पश्चिम के अंदर जो उत्पन्न हुए चक्रवात, इनको हम लोग क्या बोल देते हैं, पश्चिमी विक्षोभ। रटने की आवश्यकता नहीं है, ये भारत के विक्षोभ पश्चिम में है, इसलिए इनको क्या बोल देते हैं, पश्चिमी विक्षोभ। तो ये पश्चिमी विक्षोभ उत्पन्न होते हैं। उत्पन्न होने के बाद में ये पूर्व की ओर बढ़ते हैं और पूर्व की ओर जिसके साथ आगे बढ़ते हैं उनको कहते हैं जेट स्ट्रीम पवने, जेट स्ट्रीम पवने। अब जब ये जेट स्ट्रीम पवनों के साथ आगे बढ़ते हैं तो कैस्पियन सागर के ऊपर से होकर के आते हैं और कैस्पियन सागर से नमी धारण करते हैं, उसकी वजह से इनमें वर्षा की मात्रा बढ़ती है। एक बार शायद ये प्रश्न आया भी था ras mains के अंदर कि ras mains में आया कि राजस्थान में समुद्री वर्षा और कैस्पियन सागर की स्थिति, ऐसा प्रश्न आया था। तो आपको बताना पड़ेगा कि भैया कैस्पियन सागर जो है, इस कैस्पियन सागर से के ऊपर से आती हैं ये पश्चिमी विक्षोभ, तो यहां से नमी धारण करते हैं और नमी धारण करने की वजह से आगे बारिश क्या होगी, ज्यादा। आगे आती है बेटा, आगे जाकर के पामीर के पठार से टकराती हैं। कुछ हवाएं इसके नॉर्थ से चली जाएंगी और कुछ हवाएं इसके साउथ से, और इन्हीं हवाओं के द्वारा अपने यहाँ पर होती है वर्षा, और इस वर्षा को कहते हैं मावठ। तो कब होती है? शीतकालीन में। क्लियर है बात? अब शीतकालीन तो गन्ना, कपास, चावल और गेहूं, इनमें से शीतकालीन फसल कौन सी आती है? आपकी गेहूं की बात करेंगे यहाँ पर। इनमें से शीतकालीन की बात करें तो आपकी शीतकालीन कौन सी आ जाएगी बेटा? गेहूं, क्योंकि शीतकाल के अंदर अपने कौन कौन सी चीजें हैं, गेहूं है, सरसों है, चना है, ये यहाँ पर आ जाएगी गेहूं। और इसीलिए गेहूं के होने की वजह से ये मावठ जो है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सुनहरी बूंदें, या इसको गोल्डन ड्रॉप्स के नाम से भी जाना जाता है। ठीक, चलो आगे देखो। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से राजस्थान की कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र का भाग नहीं है? यहां से देखें, सबसे पहले तो हम बात करते हैं अपने राजस्थान का अपवाह तंत्र की बात करते हैं, राजस्थान के अपवाह तंत्र को तीन भागों में बांटा गया है। एक आता है आंतरिक अपवाह तंत्र, और ये राजस्थान की कुल अपवाह तंत्र का लगभग साठ प्रतिशत हिस्सा है। एक आ जाता है अपने बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र, और ये लगभग तेईस से चौबीस प्रतिशत हिस्सा है। और एक आता है अरब सागर का अपवाह तंत्र, और ये लगभग सोलह से सत्रह परसेंट है। ठीक, क्लियर। तो प्रश्न एक तो ये भी आ जाता है कि राजस्थान का सबसे बड़ा अपवाह तंत्र आंतरिक अपवाह तंत्र, सबसे छोटा अपवाह तंत्र तो आपका हो जाएगा अरब सागर का अपवाह तंत्र। अब यहां से पूछा गया इस बंगाल की खाड़ी की अपवाह तंत्र का भाग नहीं है, तो बंगाल की खाड़ी की यदि हम बात करें, पहले आंतरिक की बात करें, जैसे इसके अंदर आपके घग्गर हो जाएगी, इसके अंदर आपके काटली हो जाएगी, है ना, इसी के अंदर आपके जैसे <clears throat> काकने हो जाएगी, काकने हो जाएगी, इसी के अंदर जैसे आपका <clears throat> ए, मेंथा, रूपनगढ़, खारी, खंडेला हो जाएंगी। बंगाल की खाड़ी की बात करें जैसे इसमें चंबल हो जाएगी, इसी के अंदर आपके बनास हो जाएगी, है ना, चंबल हो जाएगी, बनास हो जाएगी, पार्वती हो जाएगी, काली सिंध हो जाएगी, है ना, ये हो जाएंगी। अरब सागर की बात करें जैसे लूणी हो गई, जैसे आपके माही हो गई, जैसे आपके साबरमती की बात करें, ये यहाँ पर हो गए, ये नाम यहाँ पर आ जाएंगे। अब देखो तो निम्नलिखित में से राजस्थान की कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी के अपवाह तंत्र का भाग नहीं है? बनास तो है साहब, पार्वती भी है, काली सिंध भी है, साबरमती नहीं है। ऑप्शन डी, ऑप्शन डी जो होगा ये इसका सही जवाब आ जाता है। चलें आगे, ओके नेक्स्ट है बेटा, राजस्थान में बहने वाली अग्रलिखित नदियां घग्गर नदी, बाणगंगा नदी, रूपारेल किस अपवाह तंत्र का हिस्सा है? यहां से एक चीज याद रखना मेरे बच्चों, क्या हुआ, इस बाणगंगा नदी की बात करें, घग्गर नदी, इसे जो है ना सोहता नदी कहा जाता है, इसको सोहता नदी भी कहते हैं, इसे नट नदी भी कहते हैं, इसे मृत नदी भी कहते हैं सब, है ना। सोहता, नट, मृत, ये कई नाम से जाना जाता है इसको। बाणगंगा नदी, इसकी बात करें, इसे अर्जुन की गंगा, अर्जुन की गंगा भी कहा जाता है, इसे रुंडित नदी भी कहा जाता है। ये प्रश्न तो कई बार आ चुका है। रुंडित नदी, रुंडित नदी का मतलब क्या होता है? ऐसी नदी जो बहती बहती पहले जिस नदी में जाकर के गिरती थी अब उससे पहले विलुप्त हो जाए। जैसे ये एक नदी है और इधर से एक नदी आ रही है और वो इसके अंदर मिल रही थी, लेकिन समय के साथ इसमें पानी कम हो गया तो इसका बहाव जो है पीछे खिसक गया और अब ये यहीं विलुप्त हो गई, धीरे धीरे पीछे विलुप्त होने लगी, मुख्य में नहीं आता। तो ऐसी सहायक नदी जो मुख्य नदी में मिलने के बजाय अब रास्ते में कहीं पर भी विलुप्त हो जाए, मार्ग में विलुप्त हो जाए, उसको बोलते हैं रुंडित नदी। तो ये जो बाणगंगा नदी है, इस पर को याद रखना मेरे बेटा, ये ऑप्शन के ऊपर निर्भर करेगी, ये ऑप्शन के ऊपर निर्भर करेगी कि आपको इसको आंतरिक में पढ़ना है या आपको इसको बंगाल की खाड़ी में पढ़ना है, क्योंकि ऑप्शन के आधार पर इसको एग्जैक्ट रटके मत चलना, इसको एग्जैक्ट रटके मत चलना कि ये आंतरिक अपवाह तंत्र का हिस्सा है या ये बाणगंगा, ये आपके बंगाल की खाड़ी का हिस्सा है। इसे याद रखना आपको कि ये ऑप्शन पे निर्भर करती है। जैसे यहां पर ऑप्शन आया कि घग्गर, बाणगंगा, रूपारेल, तीन के साथ दे दिया, तो घग्गर तो कौन सी है, आंतरिक अपवाह तंत्र है, इसलिए ऑप्शन ए हो जाएगा। लेकिन यदि यही प्रश्न ऐसे आता कि चंबल, बनास और बाणगंगा ये किसका हिस्सा है, तो फिर वो किसका हो जाता, बंगाल की खाड़ी का हिस्सा। मतलब जो बाणगंगा नदी है ये नदी ऑप्शन पे ज्यादा निर्भर करती है कि भैया किसका हिस्सा होगी, राइट। चलो आगे देखो, नेक्स्ट यहां पर है निम्नलिखित में से कौन सी नदी राजस्थान की सबसे लंबी नदी है। इनमें से कौन सी नदी जो है वो राजस्थान की सबसे लंबी नदी यहां पर आ जाती है, उसकी बात करें। देखो यहां पे <clears throat> लूणी की बात करें, ये आपके आती है अजमेर से, अजमेर में नाग की पहाड़ियों से आती है, नाग की पहाड़ियां। और इस लूणी नदी की लंबाई को लेकर के बड़ा कंट्रोवर्शियल मामला रहता है, कहीं पर चार सौ छियासठ है, कहीं पर चार सौ चार सौ साठ है, कहीं पर कुछ आता है, क्योंकि बारिश आधारित नदी है, वर्षा आधारित नदी है, तो एग्जैक्ट इसकी लंबाई पे नहीं जाएंगे। लेकिन चंबल की बात करें, ये चंबल नदी जो है ये एमपी से आती है, है ना। और इसकी बात करें तो बेटा इसकी लंबाई जो आती है, इसकी लंबाई आपको कहीं पर नौ सौ पैंसठ भी मिल जाएगी और कहीं पर आपको नौ सौ छियासठ किलोमीटर भी मिल जाएगी। लेकिन इसकी लंबाई सैटेलाइट के आधार पर, सैटेलाइट के आधार पर एक हज़ार इक्यावन किलोमीटर भी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा बनास की बात करें, ये जो बनास नदी है ये अपने राजसमंद से निकलती है, गोगुंदा राजसमंद से, और इसकी लंबाई जो है चार सौ अस्सी किलोमीटर आती है। और यदि सैटेलाइट की बात करें तो सैटेलाइट के आधार पर पाँच सौ बारह किलोमीटर की लंबाई आ जाती है सर, है ना। और माही जो है ये भी एमपी से आती है। अब यहां पर जो सबसे लंबी नदी की बात करें तो वो नदी लंबी कौन सी जाएगी, चंबल। लेकिन बनास के साथ याद रखना यह पूर्ण बहाव के आधार पर, यह पूर्ण बहाव के आधार पर, आधार पर राजस्थान की सबसे लंबी नदी है। पूर्ण बहाव के आधार पर राजस्थान की सबसे लंबी नदी है। गुरुजी सबसे पूर्ण बहाव का मतलब ऐसी नदी जिसका उद्गम भी राजस्थान में है और उसका विलय भी राजस्थान में, उसको बोलते हैं पूर्ण बहाव। ठीक है, चलो फिर थोड़ा सा और आगे चलते हैं। हाँ जी, चलो आगे देखते हैं बेटा। नेक्स्ट यहां पर आता है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी है? निम्नलिखित में से कौन सी नदी पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी है? तो नाम आ जाएगा आपका बनास। ऑप्शन सी जो होगा ये इसका सही जवाब है। अभी इसकी पूरी व्याख्या जो है ना हम लोगों ने की है कि भाई कौन सी आती है, बनास। जी वैसे बनास की बात करें तो इसको क्या बोलते हैं? इसको वन की आशा कहा जाता है, कहते कि नहीं कहते? इसे वर्णासा ये भी कहा जाता है साहब, है ना, बनास नदी। और ये निकलती कहाँ से है? तो ये आपके निकलती है राजसमंद से। और राजसमंद में कहाँ से? तो बेटा ये अपने आती है खमनोर की पहाड़ियों से। राजसमंद में खमनोर की पहाड़ियों से बहती हुई आती है, जो कि राजस्थान की पूर्ण भाव के आधार पर सबसे लंबी नदी है। जी हाँ जी, आगे देखो भाई, नेक्स्ट यहां पर है जोजड़ी, बांडी, जवाई, मीठड़ी किस मुख्य की सहायक नदी है? यहां पर यदि हम बात करें, ये सहायक नदियां आते हैं लूणी की। कौन सी है? लूणी। इस लूणी की सहायक नदी में जोजड़ी है, बांडी है, जवाई है, मीठड़ी है। जोजड़ी की एक लाइन याद रखना कि लूणी में, लूणी में दाईं ओर से, दाईं ओर से मिलने वाली वाली एकमात्र नदी, लूणी में दाईं ओर से मिलने वाली एकमात्र नदी है। जवाई नदी की बात करें तो बेटा इसके ऊपर एक बांध बना हुआ है जिसका नाम है जवाई बांध, पाली के अंदर है। इस जवाई बांध की बात करें, इसे मारवाड़ का अमृत सरोवर कहते हैं जी। तो यहां पर ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए जो है ये इसका सही जवाब है। चलें बेटा आगे। ओके मेरे बच्चों, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असुमेलित है? असुमेलित परियोजना, परियोजना का मतलब है कि नदी पर बांध बना करके, नदी पर बांध बना करके और वहां से सिंचाई और पेयजल की आपूर्ति की जाती है, उन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं? परियोजना की बात की जाती है। अब यहां से पूछा गया कि कौन सा युग्म जो है ये असुमेलित है। तो सबसे पहले जवाई परियोजना जोधपुर, अभी पढ़ा है जोधपुर नहीं है पाली है, क्योंकि जवाई परियोजना जो है ये किसके ऊपर है? जवाई नदी के ऊपर है। जवाई नदी के ऊपर जवाई बांध बना दिया गया और उससे जल की आपूर्ति की जाती है पेयजल के लिए और सिंचाई के लिए। उसके बाद सोम अंबा कमला परियोजना, ये जो है ये आपके सोम नदी के ऊपर है और कहां पर है? डूंगरपुर के अंदर है। ये जो सोम अंबा कमला परियोजना की बात करें, ये भी याद रखना, ये आदिवासियों को, आदिवासियों को समर्पित परियोजना आती है। ये भी प्रश्न आता है कि आदिवासियों को समर्पित परियोजना कौन सी आती है? सोम कमला अंबा परियोजना डूंगरपुर के अंदर है। एक मानसी वाकल परियोजना ये उदयपुर के अंदर है। यदि पूछा जाए सर ये कौन सी नदी के ऊपर है, तो ये आपके मानसी नदी के ऊपर है साहब। किस पे है? मानसी नदी के ऊपर है। एक जाखम परियोजना ये प्रतापगढ़ में है और किस नदी पर है? जाखम नदी के ऊपर है। प्रतापगढ़ में बांध बनाया गया जाखम बांध। इस जाखम नदी पे ये बांध है जिसका नाम है जाखम बांध। और जाखम बांध की बात करें तो याद रखना राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध है, सबसे ऊंचा बांध है। ये भी थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है। तो यहां पर कौन सा युग्म जो है असुमेलित है? ऑप्शन ए जो होगा ये इसका सही जवाब है। चलो आगे देखो, नेक्स्ट यहां पर है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असुमेलित है? जी यहां पे परियोजनाएं हैं और साथ साथ यहां पर पूछा गया उनकी हिस्सेदारी। क्या पूछा गया? उनकी हिस्सेदारी कि भाई किस परियोजना में किसकी हिस्सेदारी है। पहला चंबल परियोजना, ये मेरे बच्चों नदी पूछा जाए तो याद रखना चंबल नदी के ऊपर है और किसकी है? राजस्थान और मध्य प्रदेश की, और दोनों का हिस्सा 50-50% है। ठीक, बीसलपुर परियोजना की बात करें, ये अपनी बनास नदी के ऊपर है और ये बीसलपुर बांध जो है ये आपके टोंक में है और राजस्थान और उत्तर प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश, तो भैया ये परियोजना सिर्फ किसकी है? राजस्थान की है, उत्तर प्रदेश का तो कोई रोल नहीं है, क्योंकि बीसलपुर परियोजना की बात करें ये अपने राजस्थान की सबसे बड़ी, सबसे बड़ी पेयजल परियोजना है और कहां पर है? टोंक के अंदर है। और टोंक में है तो सीमा पर होती, बनास नदी पर टोंक पे सीमा पर होती तो भी मान लेते यूपी के साथ है, लेकिन टोंक तो अंतर्वर्ती जिलों में आ जाता है, वहां नहीं होगा। सरदार सरोवर परियोजना की बात करें, ये राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात की है और <clears throat> इससे जो है अपने सिंचाई होती है सबसे अधिक, और ये होती है सिंचाई जो है एक याद रखना स्प्रिंकलर से या फव्वारा विधि, शॉर्ट में लिख दूं से तरीक, फव्वारा विधि से, फव्वारा विधि, ये प्रश्न भी बहुत बार आता है कि राजस्थान में फव्वारा विधि से सिंचाई वाली परियोजना कौन सी है? सरदार सरोवर परियोजना। और नदी पूछा जाए तो बेटा नदी आ जाती है नर्मदा, इसी को नर्मदा घाटी परियोजना भी कहा जाता है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात। जी जी। एक माही बजाज परियोजना, ये जो है ये माही नदी के ऊपर है और ये राजस्थान और गुजरात की है, जहां पर राजस्थान का हिस्सा 45% है और गुजरात का हिस्सा 55% आ जाता है। लेकिन इसके अंदर विद्युत की बात करें, विद्युत उत्पादन में 100% हिस्सा जो है ये अपने राजस्थान का है। इस सिंचाई के अंदर 45 और 55% का हिस्सा आता है। तो यहां पर कौन सा युगम असुमेलित है? तो आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, बीसलपुर परियोजना राजस्थान की परियोजना है, टोंक के ऊपर है और बनास नदी के अंदर है। नेक्स्ट यहां पर है, निम्नलिखित में से किसे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने आधुनिक भारत के मंदिर कहा था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू की बात करें, इन्होंने आधुनिक भारत के मंदिर किसको कहा था? नदी घाटी परियोजनाओं को। किसको कहा था? नदी घाटी परियोजनाएं जो है, भाखड़ा नांगल परियोजना का उद्घाटन किया था इन्होंने। नदी घाटी परियोजनाओं के अंदर एक आती है आपके भाखड़ा नांगल परियोजना, और इस भाखड़ा नांगल परियोजना का जब उद्घाटन किया था उस समय इन्होंने कहा था कि भैया ये जो नदी घाटी परियोजनाएं हैं ये आधुनिक भारत के तीर्थ हैं, मतलब हमें इनके ऊपर फोकस करना होगा क्योंकि आने वाले समय के अंदर यही जो देश की अर्थव्यवस्था के अंदर बदलाव लाएंगे, इन्हीं से सिंचाई होगी, इन्हीं से पेयजल की आपूर्ति होगी और इन्हीं से विद्युत का उत्पादन होगा। तो नदी घाटी परियोजनाओं के महत्व को देखते हुए इन्हें बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना भी कहते हैं और जवाहरलाल नेहरू ने इन्हें आधुनिक भारत के मंदिर की संज्ञा दी थी। चलो आगे देखो, नेक्स्ट यहां पर है उदयपुर में स्थित जयसमंद झील का निर्माण काल है। उदयपुर में स्थित एक झील जिसका नाम है जयसमंद झील। उदयपुर में कौन सी झील है? जयसमंद झील आती है साहब जी। इस जयसमंद झील की बात करें तो बेटा एक नदी आती है जिसका नाम है गोमती नदी। एक नदी आती है गोमती नदी, और इस गोमती नदी के ऊपर एक झील है, इसका नाम है जयसमंद झील। और जयसमंद झील की बात करें तो ये अपने राजस्थान की सबसे बड़ी, राजस्थान की सबसे बड़ी कृत्रिम मीठे पानी की झील है। राजस्थान की सबसे बड़ी कृत्रिम मीठे पानी की झील की बात करें, ये कौन सी है? जयसमंद झील। और ये गोमती नदी के ऊपर है और इसका निर्माण जो करवाया था ये सोलह सौ सत्तासी से लेकर के सोलह सौ इक्यानवे तक, अर्थात डी, ऑप्शन डी हो जाएगा। इसका निर्माण जो करवाया ये करवाया था महाराणा जयसमंद ने, महाराणा सॉरी जयसिंह ने। और महाराणा जयसिंह के द्वारा करवाने पर इसका नाम क्या पड़ गया? जयसमंद झील। इसी जयसमंद झील की बात करें, इसे ढेबर झील भी कहते हैं साहब, ढेबर झील भी कहा जाता है। और इसी को कहते हैं जलचरों की बस्ती, इसी को जलचरों की बस्ती भी कहते हैं। और इससे अपने सिंचाई भी की जाती है। और सिंचाई के लिए यहाँ पे दो नहरें निकाली गई हैं, एक का नाम आता है श्यामपुरा नहर है और एक का नाम आता है भाट नहर, यहाँ पर आ जाता है। ये भी आपका देखना। और एक इसी के अंदर आपके टापू हैं साहब, उन टापुओं के ऊपर भील और मीणा जनजाति निवास करती है। इनमें से ये जो टापू है जो छोटा है उसे बा-, ए, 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 उसे प्यारी कहते हैं और बड़े को कहा जाता है बाबा का भांगड़ा। तो जयसमंद झील उदयपुर के अंदर है। वैसे अब यदि हम बात करें यहाँ उदयपुर है, वैसे जयसमंद झील अब कहाँ पर आ गई अपने जी, अब कहाँ पर आ गई बताना आप लोग, दिखाना अब कहाँ पर आ गई, क्योंकि पहले तो हम लोग पढ़ते थे जयसमंद झील जी, और क्योंकि लेकिन छठी के भूगोल में तो आज भी जयसमंद ही है, रास-, ए, अपना उदयपुर ही है, तो हम उसके अकॉर्डिंग पढ़ रहे हैं। 6th की ज्योग्राफी की जो बुक है उसके अकॉर्डिंग है। तो अब कहाँ पर आ गई वैसे बताना ना, सलूम्बर में लिख देता हूँ, वैसे आप लोग नहीं बताओगे तो लिख देता हूँ, सलूम्बर के अंदर आ गई है। ये कैसी झील है ये भी याद रखना, ये लसाड़िया का पठार जो है ना उस क्षेत्र के में, लसाड़िया के पठार का क्षेत्र आता है उधर ही है। तो जयसमंद झील कहाँ पर आ गई? सलूम्बर के अंदर आ गई है। ठीक है बेटा, सोलह सौ सतासी से लेकर के सोलह सौ इक्यानवे तक। आगे देखो मेरे बच्चों, नेक्स्ट है राजस्थान में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित प्राकृतिक झील। तो राजस्थान में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है उसका नाम है नक्की झील। यदि हम बात करें, एक तो ये क्या हो गई, सर्वाधिक ऊंचाई पर है, है कि नहीं है। एक आती है कि ये एकमात्र झील है, एकमात्र झील है बेटा जो कि शीतकाल में, शीतकाल में जिसका जमाव होता है। एक ये जो अपनी गरासिया जनजाति है, गरासिया जनजाति, इस गरासिया जनजाति की पवित्र झील है ये। एक यहाँ पर इनके द्वारा, यहाँ पर अपने गरासिया जनजाति के द्वारा अस्थियों का विसर्जन भी किया जाता है। और एक इसके निर्माण को लेकर के एग्जाम में प्रश्न आता है, तो इसका निर्माण जो करवाया गया था ये देवताओं के नाखूनों से, देवताओं के नाखूनों से इसका निर्माण करवाया गया। इस झील के किनारे पर सनसेट पॉइंट भी है, यहीं पर आपका हनीमून पॉइंट भी है। एक इसी जयसमंद झील के आसपास का, इस नक्की झील की बात करें यहाँ पे तीन बड़े पत्थर हैं, एक को टाड रोक, एक को नन रोक और एक को कपल रोक के नाम से जाना जाता है। पुष्कर झील की बात करें तो ये राजस्थान की सबसे पवित्र, सबसे प्रदूषित, सबसे प्राचीनतम झील है और इस झील के किनारे पर आ जाते हैं आपके बावन घाट हैं। टोटल घाट कितने हैं? बावन घाट यहाँ पर आ जाते हैं सब। गैप सागर झील और सिलीसेढ़ झील। सिलीसेढ़ झील की बात करें ये अपने कहाँ पर? अजमेर के अंदर है, जिसे राजस्थान के नंदन कानन के रूप में जाना जाता है। गैप सागर जी यहाँ से आगे, तो आपका यहाँ से ऑप्शन बी जो होगा ये इसका सही जवाब कि सर्वाधिक ऊंचाई पे झील कौन सी आती है? आपके नक्की झील। गैप सागर कहां पर है बताइए तो क्या? डूंगरपुर के अंदर। कालीबाई का पनोरमा, इसी झील के किनारे पर क्या बनी हुई है? कालीबाई का पनोरमा बना हुआ है। चलो आगे देखो, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा युगम असम्मिलित है? एक तरफ है मीठे पानी की झील और एक तरफ आता है जिला। बालसमंद जोधपुर, गढ़ गडीसर जैसलमेर, रंगसागर अजमेर और कोलायत बीकानेर। यहां पर कौन सा युगम जो है असुमेलित है, इसकी बात यहां पर की जाती है साहब। सबसे पहले देखो बालसमंद की बात करें जोधपुर में है, प्रतिहार शासक बालक राव था, उनके द्वारा निर्माण किया गया था। गडीसर झील की बात करें ये जैसलमेर के अंदर है। रंगसागर, ये रंगसागर अजमेर में नहीं है, रंगसागर अजमेर में नहीं है। रंगसागर एक छोटी झील है और ये रंगसागर जो है ये आपके उदयपुर के अंदर है, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। और कोलाय झील की बात करें ये बीकानेर के अंदर है और इसी कोलाय झील के किनारे पर अपना कपिल मुनि का आश्रम भी है, यहीं पर आपके कपिल मुनि का आश्रम भी है। चलो आगे, ओके आगे देखो, पश्चिमी राजस्थान में जल संरक्षण हेतु घर में बनाएगी कुएं नुमा संरचना। घर में बनाएगी कुएं में संरचना को क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं टांका। बारिश वर्षा के जल संरक्षण के लिए अपने घरों के अंदर एक कुंड बना लेते हैं, होद बना लेते हैं, उसको क्या बोलते हैं साहब? टांका कहा जाता है। खड़ीन की बात करें तो बेटा खड़ीन जो है ये भी जैसलमेर में ही है और जैसलमेर में क्या पालीवाल ब्राह्मणों द्वारा, पालीवाल ब्राह्मणों द्वारा जल संरक्षण पद्धति है। पालीवाल ब्राह्मणों द्वारा जैसलमेर में जल संरक्षण पद्धति को क्या बोलते हैं? खड़ीन कहा जाता है। बावड़ी जो है ये भी जल संरक्षण है और ये सब के सब परंपरागत जल संरक्षण पद्धति है, परंपरागत जल संरक्षण पद्धति है जिनमें से अपने घरों के अंदर जो कुएं नुमा होद या बना लेता उसको क्या बोलते हैं? टांका कहा जाता है। ठीक है जी, चलो आगे देखो, नेक्स्ट यहां पर आता है, निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल नहीं है? सामान्यतः यदि हम फसलों की बात करें तो मेरे बच्चों एक तो होती है रबी की फसल, होती कि नहीं होती? एक होती है खरीफ की फसल और एक होती है अपनी जायद की फसल। रबी की फसल की बात करें, इसका एक नाम और आता है, इन्हें उन्यालू की फसल भी बोलते हैं। खरीफ की फसल को श्यालू की फसल भी बोलते हैं। ये सामान्यतः रबी की फसल जो है ये नवंबर दिसंबर के अंदर बोई जाती है और आपके मार्च अप्रैल के अंदर काटी जाती है। शालू की फसल की बात करें, ये आपके जून और जुलाई में बोई जाती है और अक्टूबर नवंबर में इसको काटा जाता है। यहाँ पर रबी की फसल के अंदर जैसे आपका गेहूं है, जौ है, चना है, सरसों है, राई है, ये आ जाएंगे। खरीफ के अंदर जैसे बाजरा है, गंवार है, है ना, कपास है, मक्का है, चावल है, ये यहाँ पर आ जाएंगे। और जायद की बात करें तो ये आपके कहें कि अप्रैल, मई और जून के मौसम में बोई जाती हैं। अब रबी की फसल नहीं है इनमें से, तो गेहूं तो है, सरसों भी है और कपास और चावल की बात करें भाई। अब यहाँ पे दो ऑप्शन आगे सब, कपास और चावल की बात करें जी, ये यहाँ से आगे। अब इनमें से क्या करें सब बताओ दिखा। कपास और चावल की बात करें कि गुरुजी गेहूं और सरसों में तो ठीक है, अब चावल और कपास की बात करें, अब बड़ा कंफ्यूजन पैदा हो गया कि गुरुजी या तो कपास माने या चावल माने, क्योंकि चावल जो है ये आपके खरीफ के सीजन में बोया जाता है, लेकिन कपास जो है एग्जैक्ट कपास ये तो किस जमाने में है, रबी में है। चावल में तो हो सकता है अमन, ओस और बोरो, इसके आधार पे दे दे, क्योंकि देखो यहाँ पर कई प्रकार से प्रश्न बनता है। चावल की तीन किस्में होती हैं, अमन, ओस और बोरो। अमन, ओस और बोरो, और ये गर्मियों में बोई जाती हैं और सर्दियों में भी बोई जाती हैं। तो इसके आधार पे चावल से तो निकल जाएंगे। अब कहाँ जाएंगे, कपास, क्योंकि यहां पर जब फंसते हैं ना, आपके माइंड में तो ये आएगा कि सर ये तो डिलीट हो जाएगा, है ना, ये तो डिलीट हो जाएगा, लेकिन डिलीट नहीं होगा, क्योंकि चावल जो है ये दोनों में आते हैं। अपने यहाँ पे इस समय बोलते हैं, है ना, लेकिन यहाँ पे ये नहीं लिखा हुआ कि राजस्थान, तो हमें थोड़ा सा ऐसा स्थिति अपनानी पड़ेगी कि ये स्ट्रेटेजिक पर्सन है, ऐसे पर्सन स्ट्रेटेजिक होते हैं और हम लोग चक्कर मारते हैं या डिलीट हो जाएगा, नहीं, हमें हमारे हिसाब से बेस्ट जाना होगा। लेकिन तो इसलिए कपास से चावल, अमन, ओस और बोरो, है ना, अमन, ओस और बोरो। तो यहां पर आपको क्या करना है, कपास करना, ऑप्शन डी जी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस फसल के उत्पादन में राजस्थान देश में प्रथम स्थान के ऊपर है? कौन कौन से फसल के उत्पादन में? यहां से देखो मेरे बच्चों, अपने क्या होता है कि प्रतिवर्ष, प्रतिवर्ष जो है अपने एक आर्थिक समीक्षा आती है, आर्थिक समीक्षा। उस आर्थिक समीक्षा में एक पोर्शन आता है कृषि का, और कृषि में आता है कि विभिन्न फसलों के उत्पादन में राजस्थान का देश में स्थान, ये आता है साहब। इसके आधार पर राजस्थान में बाजरा जो है नंबर एक पे है, सरसों की बात करें नंबर एक पे है, गंवार की बात करें नंबर एक पे है। ऑप्शन डी जो होगा ये सही जवाब है। और यहां से आपको थोड़ा सा कुछ चीजें बदलनी होंगी, जैसे कि गुरुजी ये तो छठी की बुक में है तो फिर लास्ट ईयर नहीं, ये थोड़ा सा छठी की बुक में तो है, लेकिन इसके साथ साथ जिन चीज़ों के अंदर बदलाव होता है वहां पर हमें उस बदलाव के अनुरूप भी जानना होगा। तो यहाँ पर ऐसे पर्सन की कौन सा उत्पादन किस फसल का आता है, तो यहाँ पर हमें क्योंकि थोड़ा सा कहाँ जाना पड़ेगा, आर्थिक समीक्षा के अंदर। और आप में से बहुत सारे बच्चे जिन्होंने RAS की तैयारी की होगी या कर रहे होंगे उनको पता होगा जब जब आर्थिक समीक्षा आती है तो उस आर्थिक समीक्षा के अंदर हर वर्ष आता है कि जी इन फसलों के उत्पादन में ये स्थान है, या फिर कृषि विभाग के द्वारा एक अपना वार्षिक प्रतिवेदन आता है उसके अंदर भी डाटा आ जाता है। तो ये, ये कहें कि वेरिएबल क्वेश्चन है, ये वेरी करते हैं, टाइम टू टाइम वेरी करते हैं। तो अब लेकिन आज के दिन की बात करूं तो ऑप्शन डी अपना बेहतर होगा। नेक्स्ट है, मरुस्थलीय राजस्थान में सर्वाधिक बोया जाने वाला खाद्यान्न कौन सा है? अब खाद्यान्न की बात करें, मूंग जो है ये दाल है, चना की बात करें ये भी दाल है, बाजरा एक तो ये खाद्यान्न है साहब, है ना, और एक खाद्यान्न की बात करें तो एक अपना गेहूं खाद्यान्न है। लेकिन गेहूं की बात करें, इस गेहूं के लिए तो वर्षा तो कितनी चाहिए, 100 सेंटीमीटर या उसके आसपास ही, तापमान थोड़ा सा क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। बाजरे की बात करें, इसके लिए वर्षा भी कम चल जाती है, 20 से 40 सेंटीमीटर तक तापमान। तो मरुस्थलीय क्षेत्र राजस्थान में सर्वाधिक बोया जाने वाला खाद्यान्न कौन सा है, बाजरा। कौन सा है, बाजरा सबसे अधिक बोया जाता है। वैसे इस बाजरे का वर्तमान स्थिति के आधार पर यदि ये पूछा जाए कि सर इसका सर्वाधिक उत्पादन कहां पर होता है, तो सबसे अधिक उत्पादन में मेरे बच्चों जाना है आपको कहां पर, अलवर के अंदर। बाजरे का सर्वाधिक उत्पादन कहां होता है, अलवर के अंदर जी। लेकिन ये पश्चिमी राजस्थान में सर्वाधिक बोया जाने वाला खाद्यान्न यही है बाजरा। चलो आगे देखो, नेक्स्ट है बेटा यहां पर भारत में पशुधन जनसंख्या की दृष्टि से राजस्थान का कौन सा स्थान है? भारत में पशुधन की बात करें, पशुधन के आधार पर बात करें कि गुरुजी देश के अंदर कौन सा स्थान यहां पर आ जाता है, इसकी बात करते हैं। तो साहब सबसे पहले तो यहां से आ जाता है कि यदि हम बात करें किसकी, <clears throat> भारत में पशुधन, भारत में पशुधन की बात करें मेरे गुलगुलो, तो भारत में पशुधन में नंबर एक पे आता है यूपी और नंबर दो पे अपना आता है राजस्थान। नंबर दो पे कौन सा आता है, राजस्थान। और राजस्थान की बात करें तो अपने यहाँ पर लगभग 56.8 मिलियन पशुधन है। तो कौन सा स्थान हो गया, दूसरा। एक यदि पूछा जाए कि राजस्थान के अंदर सर्वाधिक कहां पर है, तो राजस्थान में सबसे अधिक पशुधन कहां पर है, बाड़मेर में, जोधपुर में, नागौर में यहां पर है। न्यूनतम पूछा जाए तो कहां पर है? कोटा, बारा, सवाई माधोपुर इधर है। तो धौलपुर ये जो क्षेत्र है यहाँ पे न्यूनतम पशुधन है। तो राजस्थान में सर्वाधिक पशुधन बाड़मेर क्षेत्र में, पश्चिमी राजस्थान के अंदर। तो पूरे भारत में पशुधन के आधार पर नंबर एक आता है यूपी। यूपी में लगभग सड़सठ पॉइंट आठ मिलियन है। और यदि हम बात करें राजस्थान की तो राजस्थान में लगभग छप्पन पॉइंट आठ मिलियन पशुधन है, जिसके आधार पर नंबर दो पे आता है। और राज्य में सर्वाधिक पशुधन की बात करें तो ये अपने बाड़मेर, नागौर, जोधपुर, उदयपुर क्षेत्र में है। और न्यूनतम की बारां, धौलपुर, कोटा, सवाई माधोपुर की बात करें यहाँ पर आ जाता है, तो नंबर दो पे आ गया बेटा। चलो आगे देखो, नेक्स्ट है राजस्थान में उपलब्ध इक्यावन विभिन्न प्रकार के खनिजों में से कितने खनिजों का खनन हो रहा है। ये देखो यहां से एक चीज और आती है, ये अपने किसकी बात कर रहा हूं मैं, कक्षा छह की बात कर रहा हूं, कक्षा छह की बात कर रहा हूं। लेकिन बेटा यदि आप तैयारी करते हो RS की, यदि आप तैयारी करते हो RS की तो आपको यहां पर कई बातों के ऊपर फोकस करना पड़ेगा सब। अब पूछोगे गुरुजी ऐसी कौन-कौन सी बातें आ गई जिनके ऊपर हमें फोकस करना पड़ेगा, तो बेटा उसको सुनो यहां से। सबसे पहले यदि हम बात करें, एक तो आपको यहां पर प्रतिवर्ष आपके आर्थिक समीक्षा के अंदर जाना होगा। कहां जाना होगा? आर्थिक समीक्षा के अंदर। और इस आर्थिक समीक्षा के अनुसार आपको देखना होगा कि राजस्थान के अंदर उपलब्ध खनिज कितने हैं, क्योंकि कभी ये इक्यावन हो जाते हैं तो कभी ये बयासी भी हो जाते हैं, तो कभी अस्सी, क्योंकि हर साल आर्थिक समीक्षा ही इसको वेरीफाई करती है। दूसरा, उसी के आधार पर अपने यहाँ पर उत्पादन खनिज कितने कितने खनिजों का उत्पादन होता है, तो मैं अभी रिसेंटली तो बता दूंगा, जैसे दो हज़ार बाईस तेईस की आर्थिक समीक्षा, दो हज़ार बाईस तेईस की आर्थिक समीक्षा के अनुसार राजस्थान में अट्ठावन प्रकार के खनिजों का खनन होता है। कितने प्रकार का? अट्ठावन का। लेकिन आपको थोड़ा सा और आगे जाना होगा। ये तो अभी तक तो ठीक है क्योंकि ये सब्जेक्ट ऐसे हैं, this is the not part of the Rajasthan की geography, this is the part of Rajasthan economy. और इकोनॉमी का मतलब अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था के अंदर हर साल बदलाव होता है और वो बदलाव को हम कहाँ से वेरीफाई करें, तो बेटा हर साल आर्थिक समीक्षा आती है राजस्थान स्टेटिक डिपार्टमेंट के द्वारा। ये प्रश्न भी आया हुआ RS में कि आर्थिक समीक्षा को कौन जारी करता है, तो स्टेटिक डिपार्टमेंट जो है उसके द्वारा जारी किया जाता है। तो ऐसे प्रश्न जो है ना अभी तक तो ठीक है, हो गया एग्जैक्ट, लेकिन अब नई जो आर्थिक समीक्षा आएगी आपको वहां जाकर के देखना होगा। हो सकता है यहाँ पर इक्यावन की बजाय बयासी हो जाए, यहाँ पे अट्ठावन की बजाय सत्तावन हो जाए। और जिन बच्चों ने पहले पढ़ा होगा उनको पता भी होगा, जिनको मैंने ऑफलाइन पढ़ाया अपने उत्कर्ष के RS के बच में, उनको मैंने लिखवाया भी बेटा लास्ट ईयर की आर्थिक समीक्षा के अनुसार इतना था, इस बार आर्थिक समीक्षा के अनुसार इतना है। मतलब ये वेरी कर जाता है, और वेरी कर जाता है तो एग्जाम में मारे जाएंगे। इसलिए कुछ चीजें ऐसी हैं जो हमें टॉपिक के साथ पढ़ना होगा। जो स्टेटिक है वो तो स्टेटिक है, लेकिन ये वेरीफाई है, और वेरी कहां से करोगे फाइव को, वेरी वेरिएबल है ये, उसको फाई वेरीफाई कहां से करोगे, आपके इकोनॉमिक सर्वे से करोगे, ठीक है।
चलो आगे देखो, नेक्स्ट यहां पर है वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल महिला और पुरुष साक्षरता दर कितनी आती है। यदि हम राजस्थान के अंदर कुल साक्षरता दर की बात करें, राजस्थान के अंदर कुल साक्षरता दर की बात करें कि गुरुजी राजस्थान में कुल साक्षरता दर कितनी है, तो ये आ जाती है छियासठ पॉइंट एक प्रतिशत। लेकिन यहां पर कहा गया, यहां पर कहा गया सर्वाधिक साक्षरता कोटा में है और न्यूनतम साक्षरता जालोर के अंदर है। सर्वाधिक साक्षरता तो कहाँ कोटा में, न्यूनतम। अब लेकिन यहाँ पर कहा गया कि कुल महिला और पुरुषों की बात करें तो महिला साक्षरता बावन पॉइंट एक प्रतिशत है या बावन पॉइंट एक दो प्रतिशत है और पुरुष साक्षरता seventy nine point one nine प्रतिशत है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए जो है इसका सही जवाब हो जाएगा बावन पॉइंट एक और seventy nine point one nine. ये आपको ध्यान में रखना है क्योंकि कहीं तो और तो कहीं वेरीफाई नहीं कर रहा, 52 तो कहीं और है ही नहीं, तो आपका ऑप्शन ए जो होगा ये इसका सही जवाब हो जाएगा। चलें आगे, ओके आगे देखो बेटा जी, नेक्स्ट यहां पर है निम्नलिखित में से किस वर्ष राजस्थान परिवहन निगम की स्थापना हुई। यहां से कोई चिंता नहीं है, ये एग्जैक्ट वो का वो एकदम स्थायी पर्सन है, कभी नहीं बदलेगा। ऐसा का ऐसा आएगा कि अपने यहाँ पर R T R S R T C की बात करें, R S R T C Rajasthan state road transport corporation, Rajasthan राज्य पथ परिवहन निगम की स्थापना कब हुई, तो इसकी स्थापना हुई थी बेटा एक अक्टूबर 1964 के अंदर, तो वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में। और यदि इसका मुख्यालय पूछा जाए कि गुरुजी इसका मुख्यालय कहां पर है, अपने जयपुर के अंदर है। और यदि एक प्रश्न ऐसा जाए कि राजस्थान के अंदर सबसे पहले, सबसे पहले सार्वजनिक, सार्वजनिक परिवहन की शुरुआत, परिवहन या बस सेवा, इसकी सेवा कहां से हुई थी, टोंक से। राजस्थान में सबसे पहले सार्वजनिक बस या परिवहन सेवा की शुरुआत हुई थी आपके टोंक से हुई थी, ये भी याद रखना है। और आरएसआरटीसी ये अपने आप में एक संगठित संस्थान है जो भारत के अंदर सड़क परिवहन को व्यवस्थित करता है या बस परिवहन को व्यवस्थित करता है, जिसकी स्थापना एक अक्टूबर 1964 के अंदर हुई है, ये आपको ध्यान में रखना है। चलो आगे देखो भाई, नेक्स्ट यहां से आता है निम्नलिखित में से राजस्थान में कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग क्रमशः सबसे लंबा तथा सबसे छोटा है। इनमें सबसे लंबा और सबसे छोटा कौन सा है, तो यहां से देखो ज्यादा याद रहे नहीं रहे, याद रखना एन एच पंद्रह की बात करें, ये एन एच पंद्रह सबसे लंबा है। अब इन एन एच में बदलाव भी हो गया, एन एच पंद्रह जो है अब तो उसके कई रूप आ गए, एन एच पंद्रह में तो बासठ भी आ गया। यदि एन एच पंद्रह की बात करें तो पहले कहां से आता था, गंगानगर, गंगानगर के बाद ये आता था मेरे गुलगुलो बीकानेर, बीकानेर के बाद आपके फलोदी, जोधपुर वाला हिस्सा, अब नया जिला बन गया, मैं पुराने के हिसाब से बता रहा हूं, दोनों चीजें याद रखनी है। उसके बाद ये कहां जाता था, जैसलमेर, जैसलमेर के बाद बाड़मेर, बाड़मेर के बाद सांचौर, यहां से होके जाता था। ये तो था एन एच पंद्रह, लेकिन अब एन एच गंगानगर से बीकानेर तक इसका नंबर हो गया एन एच सिक्सटी टू। यहाँ जैसलमेर से लेकर के बीकानेर तक इसका नंबर हो गया एन एच ग्यारह और जैसलमेर से आगे ये हो गया एन एच सिक्सटी एट। तो ये नंबर्स जो है ना आपको पुराने नंबर के आधार पर पूछा गया, तो पुराने नंबर के आधार पर सबसे लंबा कौन सा है? एन एच बी, और सबसे छोटा कौन सा है? इकहत्तर बी। यदि नए के आधार पूछे, नए एन एच, तो नए एन एच के आधार पर सबसे लंबा आपको बताना है एन एच बावन। नए के आधार पर राजस्थान का सबसे लंबा एन एच कौन सा है? N H fifty two, N H fifty two. और इकहत्तर भी जिसको नौ सौ उन्नीस बन गया, ये नौ सौ उन्नीस बन गया, यही आपका सबसे छोटा है। ठीक है मेरे बच्चों, तो पुराने के आधार पे और नए के आधार पे मैंने दोनों बदलाव यहाँ से कर दिए गए। और एग्जाम में अब प्रश्न भी पुराने के हिसाब से कम आ रहे हैं, अपनी किताब चल रही थी उस किताब के आधार पर है, लेकिन अब प्रश्न जो आता है वो एग्जैक्ट नए के आधार पर आता है, तो नया जो है एन एच फिफ्टी टू का नंबर आ जाता है। चलो आगे बढ़े जी, आगे है निम्नलिखित में से किस वर्ष राजस्थान में पहली रेलगाड़ी का संचालन हुआ? या ऐसे बोल दो कि राजस्थान में रेल परिवहन की शुरुआत जो है ये कब से हुई है? राजस्थान के अंदर रेल परिवहन की शुरुआत जो है ये कब से हुई? तो इसकी शुरुआत हुई अठारह सौ चौहत्तर। ये कहें राजस्थान में रेल परिवहन, और राजस्थान में रेल परिवहन की बात करें तो इसकी शुरुआत हुई है अप्रैल अठारह सौ चौहत्तर से, अप्रैल अठारह सौ चौहत्तर से। और कहां से कहां ये शुरुआत हुई थी? आपके बांदीकुई दौसा में है, इस बांदीकुई दौसा से आगरा फोर्ट, आगरा फोर्ट। तो आपका ऑप्शन डी जो होगा ये इसका सही जवाब है जी। तो बांदीकुई दौसा से आगरा फोर्ट के बीच में, और शुरुआत कब से हुई थी? अप्रैल अठारह सौ चौहत्तर से। एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रश्न आता है, ज्यादा इसके अंदर और कुछ भी नहीं आता है। चलो आगे देखो मेरे बच्चों, नेक्स्ट है बच्चों के लिए किस आयु वर्ग के लिए शिक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार है? जी छोटा सा प्रश्न था कि बच्चों के लिए किस आयु वर्ग, बच्चों के किस आयु वर्ग के लिए शिक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार है? तो कहां से कहां तक है? छह से लेकर के चौदह वर्ष के बच्चों तक, छह से लेकर के चौदह वर्ष के बच्चे। यदि हम भारतीय संविधान की बात करें तो भारतीय संविधान के अंदर एक अनुच्छेद है जिसका नाम है अनुच्छेद दो सौ, सॉरी, अनुच्छेद इक्कीस ए। अनुच्छेद इक्कीस ए की बात करें और अनुच्छेद इक्कीस ए क्या कहता है? छह से लेकर के चौदह साल के बच्चों को अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा के अधिकार की बात करता है। ये क्या कहता है? छह से चौदह, छह से चौदह वर्ष के बच्चों को, छह से चौदह वर्ष के बच्चों को अनिवार्य, अनिवार्य एवं निःशुल्क, निःशुल्क शिक्षा के अधिकार की बात करता है और इसीलिए अपने right to education RTE, right to education की बात की जाती है। उसके तहत 6 से लेकर के 14 साल तक के बच्चों को अपना अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा का एक मौलिक अधिकार आ जाता है। तो ये अपने 6th की कक्षा के अंदर आपनो राजस्थान के अंदर छठी कक्षा के लिए जो राजस्थान भूगोल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण शब्दावली थी, बहुत प्यारी छोटी छोटी बातें थी। जैसे जैसे हम आगे 7वीं में बढ़ेंगे, 8वीं में बढ़ेंगे, इनके साथ इनका लेवल और भी और बड़ा होता चला जाएगा। तो ये अपनी छठी कक्षा के अंदर था जो कि आपके RBSE book के अनुसार थे। इनकी हम लोगों ने चर्चा की, मुझे उम्मीद है बातें आपके अच्छे से समझ में आ गई होंगी। तो बस मेरे बच्चों अभी के लिए इतना, थैंक यू, शुक्रिया।